स्वस्ती परमात्मने नमहा स्वस्ती मुकुंद सच्छितानन्दाय नमहा स्वस्ती स्री सत्गुरुदेवाय नमहा स्वस्ती स्री मात् सरश्वते नमहा स्वस्ति श्री प्राण पुरुषोत्त माय नमहा गुरूर ब्रह्मा गुरूर विष्णू गुरूर देवो हमहेश्वरा गुरूर शाकिशात परहा ब्रह्मा तो समेश्री गुर्वे नमहा ज्यान मूलं गुरूर मूरती भूजा मूलं गुरूर पदा मंत्र मूलं गुरूर वाक्या मोक्ष मूलं गुरूर पदा स्री सच्चितानंद रूपायो विष्वे पत्या दिहे तवे तापत रैविनासाय स्री कृष्णाय वयम नमहा यम प्रप्रजन्त मनो पेतम प्रेत क्रत्यम दिहि पायनो विरहका तर आजुहावा उत्रैतितनमैतया तरिभो विनेन दूस्थ तमसरवभोत रदियायो मुनिमान तोश्यमे गजान नमभोत गणादि सेवितम कपित जम्ब फलचार भक्षणाम उमहसु तमशो कविना शुकारुकं नम्हामे विगनेश्वरपादु पईकजं यहाँ तेवी सरवभोतेशु शक्ति रूपेण सस्तिता नमहस्तसे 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 हनमो नमह शिन्ता हरण मंगल करण श्री मंगल मोरतिरू राधा सहित शाम बिराजो ममरधय सुरभो बोलियरधय वसल भगवाने की शुकदेव सामी की अयोध्यानात की जेवो परमंगल में परत पर अवकारन करुण भुरूना ले पीता म्वाधारी श्रीबाव्ब्रुक्रिस्टलाल की वंग में प्रति मुर्ति श्रीमत भागवत सब्ताइक महायग्य में सभी वेश्णुजन मात्रशक्ति पिता भाई रधे तुल्ले हमारी बहने सभी को इस व्यास मन्चोर व्यास मन्डली की ओर से साधर जैसे किष्ण जैस्री राथ थोड़ा से बढ़ाव इसको परमात्मनियों परमिनन्दित्व रुडान्दित्धारी श्रीबाल कृष्णलालकी वांगमे प्रतिमूर्ती श्रीमत भागवत क्या सस्टम दिवश्मे आईए हम और आप अपने मंतर धैसे हरी की चरणों में लगाते हुए मेरे गोविन को बजते हुए आईए कथा में प्रभेश करते हैं प्रेम से शद्धा और भक्ति के भाव से आईए हम और आप मिलकर दो भक्ति को अपना बनाते हुए गोविन को अपना मानते हुए मानना बाद में पहले अपना बनाना थैं गोविंद को अपना बनाते आये कता में प्रवेश करते गोविंद में रोहे गोपाल में रोहे गोविंद में रोहे गोपाल में रोहे श्रीबा के पिहारे नंदलाल में रोहे श्रीबा के पिहारे नंदलाल में रोहे बनवारी में रोहे गिरधारी में रोहे बनवारी में रोहे गिरधारी में रोहे प्रेम से दोनों हाथ उठा के ताली सेवा देते हुए गोविंद में रोहे गोविंद में रोहे श्रीबा के पिहारे में रोहे गिरधारी में रोहे पाले में रोहे गोविंद में रोहे गोविंद में रोहे ओ यो तो राधा रा मने गट शाम में रोहे ओ तो राधा रा मने गट शाम में रोहे ओ तो य शोदा को लालो गट शाम में रोहे ओ तो य शोदा रो लालो गट शाम में रोहे गो गण में रोहे गो पाल में रोहे गो पाल में रोहे गो पाल में रोहे गोपाल में रोए गोपाल में रोए गोपाल में रोए गोपाल किस्चंद्रा भगवान कीजे स्रीय योध्यानात कीजे सच्चित अनंद रूपायो विश्वे पत्यादिहे तवे तापत रैविनाशाय स्री कृष्णाय वयं नमहा सत्य चित आनंद प्रदान करने वाले सत्य सुरूप भगवान के मंतर धैस से प्रणाम करते हुए आईए सस्टम दिवस की कथा में परवेश करते हैं कर्मयोगी राजा परिशीत गंगा के टड़ी राजमा ने कर्मयोगी राजा परिशीत सत्गुरु देव से कहने लगी हे ग्रुजि झी आपने अ श्रीम करल कि मुझी कल कस्रome करवाया था लगन आपने मुझे बताया भगवान की जन्म उस्सव की कतागाई बाल लिला का वर्णन किया भगवन बाल लिला तक में गिर्राज कुजन तक कि वर्णन आपने किया मैं उस गन्शाम को उस कृष्ण को उन मेरे गोविंद को मैं वहां तक ये कताश्रबन करना चाहता हूं भगवन आपसे कि जहां तक मेरे मां के गर्व में जब ब्रह्मा अस्र का प्रहार हुआ मेरे सरीर में आग जली उत्पन्न हुई और उस समय मेरे ब्रह्मा अस्र की ब्रह्मा अस्र से मेरे रक्षा करने के लिए जो गोभिन पधारे थे ये महां तक्की में कताश्र league करना चाहता हूं कृपा करके मझे कृपा निदि मुझे कही मैं सरवत्र भगवान की वांगवे परतिमूर्ती स्रीमत भागवत में स्षी कृष्ण कता का सच्छित से सम्मन से कता का श्रबन करना चाहता हूं हे नात हे गोविंद आप रपा करे और मुझजज्जा विस्तार से भागवत सुरूपा भगवान कृष्ण के कता कही आपने बताया भगवन भगवान श्री क्रिष्टन के दुवारा ब्रजवासियों को कहा गया कि इस बार इंद्र का पूजन नहीं इस बार तो गोर्धन महाराज का पूजन करना चाहिए आज गोर्धन महाराज का सभी ब्रजवासि पूजन करने के लिए गए कि पूजन किया गया पूजन संपन्न वह वही उसी गोवर्धन परवत पे मेरे कृष्ट गिरिराज बनकर प्रकटे बोली गिरिराज भगवान की जब गिर राज भगवान हमने गिर्राज बनकर प्रक्टेना मेरे भगवन तहुस समय आज देखो गिर्राज के दर्शन पाए सभी ब्रजवासियों ने नंद बाबा ने पाए येशोदा ने पाए बाल गोपाल ने पाए गोपियों ने पाए दर्शन पाने के बाद सभी ब्रजवासियों ने देखो आज गिर्राज भगवान को चपन भोगों से भोग लगाया जब भगवान गिर्राज का भोग हुआ गिर्राज भगवान देखो आज दर्शन देने के बाद आज अदर्शन हो जाते हैं ब्रजवासियों आदे को पुझा लग ही इंद्र की सभा मेंcak चल रही है कि ब्रज़मंडल सब्सक्राइश चल रहा है झाओ देखकर दूत कि ब्रजमंडल में कब पूज Spiel हो रही दूत आकर देखता है दूत देख रहा है कि यहां तो इसी की昨od का पूजन हो गया और भोग लग रहाहर बंडारा चल रहा है दूत ने जाकर देखो इंद्र से कहा कि महाराज इंद्र आपकी जय हो लेकिन प्रजाओ में तो देखो जो धराधाम पे जो लोग रहते हैं मनुष्ट देते हैं वो आपसे विद्रो कर बैठें वो इस बार आपका पूजन नहीं कर रहें इस बार तो गौर्धन महाराज का पूजन किया इंद्र ग्रोध में लाल हो गया तमतमा गया कहने लगा कि ही इतनी मजाल मनुष्यों की इन मानों की इतनी मजाल कि इनने मेरी पूजा से विमुख हो गये है अब बताता हूँ मैं इनको इनने मेरा अपमान किया है मैं इनको ऐसा डंड दूँगा ऐसा डंड दूँगा कि ब्रजमंडल के साथ-साथ इन मनुस्य का भी पता नहीं लगेगा इन मनुस्य को सभी को इतना डंड दूँगा इतना डंड दूँगा इतनी बरसाद करूँगा इतनी वेग से वायू चलाओंगा कि ब्रजमंडल भी भग कर चला जाएगा और ब्रजमंडल का कण का भी पता नहीं लगने दूगा इंद्र प्रोद में लाल हो गया तम तमा गया इंद्र तम तमा कर केने लगा इतनी बरसाद करो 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 इतनी बरसाद क महारात के पूझा कर तेरी नई कि तयारी होता है काले काले बादल चड़कर आए ब्रजवासी दोड़ कर गए अरे कनया बड़े भन्य रे तेरे गोर्धन महाराद के पूजा करते तेरी नहीं हुई कि पानी भी आने की तैयारी होगे कितने सोबह की बात है आज तक हम इंद्र का पूजण करते आये लेकिन कभी इंद्र भोग लेनी नहीं आया गिराज पूजण किया तो गिराज ने दरसन भी दिया अध्यात्य भूग भी लिया और साथी साथ तुरन्त ही बड़साद भी करने बादल चड़कर आए हैं आज देखो बादल ऐसी गर्जना करने लगे वेसे पाहिन कर चड़कर आए काला पूरा आसमाइन काला हो गया अब लोग विजार करने ले गरदल्दी चलो बरसाद होने वाली कुछ लोग निकल रहे हैं कुछ लोग अपनी गारी चक्ड़ों में साम अज देखो ब्रजमन्दल में इतनी परसाद हो रही है कि हर गली मैं पानी ही दिखाई दे रहा हैं चारवत्र वायू के वेग इतना है कि वायू के वेग के प्रावाव से एफ घर में हर जगे में आज देखो हर घबराघबरा रहे हैं आज गबड़ाते हुए चभी ब्रज ब्रजवासी बुजुर्ग गोप आते हैं और कहने लगते हैं कुछ बुजुर्ग कि हो ना हो इंद्र नाराज हो गया इंद्र कौप कर रहा है इसा नहीं कि पुरा ब्रजमेंडल भे कर ले जाए ब्रजवासी मैं क्या कर सकता हूँ आप चाहते थे पानी बरसाद वो बरसाद तो हो गई अब ज़्यादा गिरे या कम गिरे इसमें मेरी कोई यारेंटी नहीं मैंने कहा था कि भगवान प्रकटेंगे तुम्हें दरसन देंगे हापके हाथों से भोग लेंगे और तुरंत बर करवा दिया मैंने यहां तक करवा दिया अब ज़्यादा बरसाद हो रही तो तुम जानो तुम जानो और तुमारे गोड़न-bhати जाने आज देखो यही बात कि भगवान कनिया ने तो हाथ खड़े कले ब्रजवासी घबराने लगी ब्रजवासी देखो नंद बाबा के पास गए नंद बाबा येशोदा, मनसुका, शीधामा, गोप, गोपिया, गूजर, गुजरन सबीख़ाकर कनिया से किहने लगए, कनिया अप्तू ही कुछ कर, कनिया कहने लगे कि मैं कुछ नहीं कर सकता, जिसके आपने पूजन की है, उट पूजन करने वाला ही आपको संकट से दूर कर सकता आप उनी के पास चले जाए आपका संकट वही तार सकते ब्रजवासी देखो हाथ पगड़ कर देखो उसी गिरते हुए पानी में देखो आज गोकुल से गोर्थन महाराजी के परवत के संमुक वोस्चे परवत पे जाकर प्रणाम करते और प्रातना करते गिरी राज धरन हाम हम आए जरन गिरी राज धरन प्राभुतुमरी जरन गिरी राज धरन प्राभुतुमरी जरन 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 प्राभुतु प्रभुतुमरी शरण जिर्याज दरण प्रभुतुमरी शरण प्रेम से जिर्याज दरण मांगी प्रभुतुमरी शरण जिर्याज दरण प्रभुतुमरी शरण प्रभुतुमरी शरण प्रभुतुमरी शरण जिर्याज दरण प्रभुतुमरी शरण प्रभुतुमरी शरण जिर्याज दरण प्रभुतुमरी शरण तो मरी शारना प्राभु तो तो मरी शारनय काना तो मरी शारनय काना तो में राज डारण तुल आ हो मेरी अभी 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 गिर्राज से बात हुई है कि क्या बात हुई कि गिर्राज ने कहा कि ये कहना तू मुझे उठाने में जिस्ते उठ जाओंगा कि गिर्राज सा खोसका है तो कैसे उठाएगा कि मैंने बुझे अभी कहा है कि गोर्दन भगवान ने कहा था कि तू ये पूजन की है अब तू ही बता करे क्या कि कुछ भी जोड़ी मदद करोगे मेरी कहां बिल्कुल करेंगे कि मदद मत करो केवल इतना काम करना कि जब मैं गिर्राज उठाओं तो उस गिर्राज के नीचे सभी को लेकर आ जाना केंदे लेगे ब्रजवाची के ठीक उताले भाईया आज मेरे करेईए साथ वरस की आयो मेरे साम संदर की वही साम संदर गिर्राज के पास जाते प्रणाम करते हैं और देको दोनों हातों से थोरा-जाटला देते हैं और कदिश्ट उंगली पे आज दे को गिर्णाज को धारण कर ले पे बोले गिर्णाज भगवाद की जर्णों गिर्णाज दारण प्रभोतो मरी शर्ण तुमरी शर्ण शाना तुमरी शर्ण तुमरी शरण काना तुमरी शरण किरी राज धरण किरी राज धरन प्रभु तुमरी शरन किरी राज महाराज की आज कनिष्टों उली पर भगवान गिर्राज को धारन किया साथ को उसके गिर्राज को बना दिया चोरियासी कोस में गोर्धन परवत किते ने कोस में फैला हुआ है साथ कोस में और ब्रजमंडल चोरियासी कोस में भगवान कनिया की जब गिर्राज धारन किया तो उम्र कितनी थी साथ वर्स वार कितने है साथ है ना सब रिसी कितने है साथ समुंद्र कितने है साथ परवत कितने है साथ और आतमा और परमातमा का साथ जो आतमा परमातमा को भज लेती है उसे परमातमा का साथ मिल जाता है आज देखो साथ दिन तक गिर्राज को धारन करते हैं आज जब गिर्राज को धारन किया उसी साथ कोस के गिर्राज को कितने कोस में विभक्त कर दिया कितना फेला दिया चोरिया सी कोस में आज इंदर देखो कोप करता जोर से वेग से हवा चलाता जा रहा है चलाता जोर से बरसाद होती जा रही होती जाती लेकिन गिर्राज के उपर बरसाद गिर्रे जिस परकार छाते से छाता खोलने से बरसाद से हम बच जाते हैं वैसे ही गिर्राज रूप में गोर्धन परवत को रूप में देखो ब्रजमंडल का छाता मेरे गोर्धन सुरूप भगवान किष् कि बोली रागवेंद्र सरकार न की है कि इससाथ दिन तक गिराज को धारन किया जब आधरन रहा तो इस सुबह से सामत कनेए को सबी कहने लगे कि थोड़ी कनेए के मदद करतेने चाहिए ऑगए कि मदद करने के लिए कि आज किसी ने अपना चाता खोल कर आज उसी चाते की सयोग किया गिर राज पर किसने लाथी से किया किसने चड़ी से किया किसी ने हात से किया भगवान कहने लगे कि सबका सयोग मुझे मिल रहा है संध्या हुई सुभे से उठाकर खड़ा रे एक काम कर अब तू आराम कर ले अब मैं समाल लूगा कनया कहने लगे कि तुम समाल लोगे पक्के में क्या हाम समाल लेंगे तो हमारे सामने जनम हुआ हमारे सामने बढ़ा हुआ गुठनों के बराबर आनि रहा है और उपर से समाल ले इतना मोटा ताजा तगडा सरीर है क्या मैं नहीं समाल पाऊंगा वही गुजर भajya आज अपने च्छाता लेते हैं च्छाता नीचे रखते हैं छड़ी नीचे रखते हैं धंडा नीचे रखते हैं और कनेया के पाठ जाते और कहने लगते हैं तुछोड मैं समाल लूँगा जैसे महाराज ने उनी दादा ने लिया हात में वही गिर्णा लेने कहने ले करिदा सोच आना बोला कनेया थोड़ा सा हाथ नीचे किया कि सब किसी का छाता टूटा किसी की छड़ी चुटी किसी का ड था तो कभी-कभी अहंकार आ जाता कि भगवान करें ने महों का दिया कि नहीं करहा ना कि लिफ सभर सामालो आप संगार चो जब औ कि आधि में की जोड़े कि नहीं जोड़े भगवान की जीवन सब्सक्राइब तरह से सीता रसे राम लक्षमन अगर बनकर रहना आए तो हमें सरल बनना पड़ेगा और यदि सरल बनेंगे तो हमारा जीवन सार्थ जाएगा आनन्द महीं साथ दिन तक गिर्राज को धारण किया इंडर ने दूद्ध को भेजा और कहा कि जो देखकर आ कि ब्रज मंदल का आप तो पताई नहीं रहा पालगा होगा जमिन तक खुद खुद कर भेगई ओगी दूद्ध आपकर देखा दूद्ध देख रहा है कि और चाता करके चोरिया सिको говорить की गिर्राज को धारण करें मेरे भगवान स्रीक्रिष्ण जो शाथ कुस की गिर्राज की परिक्रमा कर लेता है जो शाथ को उसका जो गिर्राज है अच्छा-वरंदावन कौन-कौन गए गोकुल कुन कुन गए तो गोकुल गए होंगे तुम्हों गोवर्धन परवत हैं और गोवर्धन परवत की जो परिक्रमा कर लेता है उसको उसकी आत्मा को परमात्मा से कोई संसार के कोई तागत दूर नहीं कर सकती परमात्मा से कोई तागत दूर नहीं कर सकती और जो की चोरियासी कोस के परिक्रमा कर लेता है उसको चोरियासी के चोरियासी लाग योनियों में आवा गवन के जंजर से वो मुक्त हो जाता है चुरियासी कोस की जो परिक्रमा कर लेते हैं, ब्रजमिंडल कितने कोस में फेला है, चुरियासी कोस में, जो चुरियासी कोस की परिक्रमा कर लेता है ब्रजमिंडल की, उसे बार बार पुनर अपिजनमं, पुनर अपिमरणं, पुनर अपिजननी, जठरे शैनं, बार अबार पर इस पर विराम लग जाएगा और परमात्मा के धाम को वो प्राप्त हो जाएगा दुनिया में इस संसार में मित्यों लोग में अगर सेष्ट योनी कुन सी है सर्वसेष्ट योनी मनुष्य की है और मनुष्य की योनी पाकर ही हम परमात्मा तक जा सकते हैं पशुवकर प्रमात्मा तक नहीं जा सकतें क्योंकि पशुवकर योनी में चले जाएंगे तुम पाप करेंगे और पाप करके फिर शोटी शोटी जीवों में हमें विभकत होना पड़ेगा लेकिन पशुवकर हम मनुश्य हो सकतें लगिन मनस्तों कर पशुख होने के कभी मन में विचार न आ है इसलिए सदेव जीवन में ध्यान रहे के हमारे दुवारा आए हमारे परिवार के दुवारा है हमारे विया इंडरियों के दुवारा हमें क्या करना है कैसे करना है कब करना है उसका निर्णे ही रखना चाहिए आज जो हो रहा उसे देखकर कभी निर्णे ही मत कीजिए आज जो होने वाला उसे देखकर निर्णे ही मत कीजिए कल जो होगा उसको देखकर आज का निर्णे कीजिए तो आपका जीवन सार तक में हो जाएगा आज क्या होना जादा से जादा कता हो गई हो जाएगी इसका रिजल्ट तो बाद में आएगा ना कता अच्छी हुई के बूरी हुई क्या हुआ क्या नी हुआ इसका रिजल्ट तो बाद में आएगा ना अपने इसी के बात करते हैं जीवन में एक बात कह सदेव ध्यान रहे कि हमारा निर्ण ऐसा होना चाहिए कि हमारा नाम हमारा कर्म हमारा धर्म हमारी जिग्यासा और अंकित हो जिग्यासा भी ऐसी प्रगट करोगे दुसरों को खुशी मिले जिग्यासा प्रगट करने के लिए मना नहीं है जिग्यासा प्रगट करनी चाहिए जिग्यासा प्रगट करो लेकिन ऐसी प्रगट करोगे उसी जिग्यासा के कारण दुसरे को भला हो खुद के लिए तो सब जीते हैं खुद के लिए तो सब जी रहे हैं पश्यू भी अपना पेड़ भरते हैं भूके नहीं रहते हम तो इंसान है कनेया ने साथ दिन तक गिर्राज को धारन किया साथ दिन तक स्चोर्यासी कोच के गिर्राज को धारन किया किया के लिए अपने लिए कि ब्रजवासी के लिए गोम आता के लिए कनईया आधेश करते वरुन को गया वरुन पानी बर्सा वरुन को बरसाना पढ़ता और ब्रजवासी Caleb डिया ते भगवान का के लिए जूचराचर के लिए गिर्राज को धारण किया है मेरे गोविन ने साथ दिन तक हमारे लिए नाकी ब्रजवासियों के लिए इंद्र को पता लगा इंद्र आया इंद्र आकर केने लगा भगवान इत्र लोखी ना थी जगदिश्वर मुझे शमा कर दो भगवान ने क्या कहा कि इंद्र तुझे शमा एक ही सर्थ पे करूँ कि तु धराधाम पे समय समय पर बरसाद करेगा तो ही तुझे शमा के योग्य होगा नहीं तो तुझे डंड का अधिकारी होगा इंद्र ने हाज जोड लिए कि भगवान में शमा का अधिकारी तो नहीं पर मुझे शमा कर दीजे मैं आपको वचन देता हूँ कि समय समय पर मैं बरसाद करूंगा हलाकि आपकी पंचमड़ी तो ऐसी है कि मन चाहे तब बरसाद हो जाए हाँ लेकिन इस नियम के अनुसार अगर बात करें तो चेतर मास के बाद जेश्ट आता और जेश्ट मातर में मास के समय देखो बादल अपना पानी बर लेते और असाड मास में बरसाद हो नी प्रारंग ह हो जाती है अब बताइए गिर्राज किसके लिए धारण किया ब्रजबासियों के लिए कि हमारे लिए आपके लिए हमारे लिए हमारे परिवार के लिए हमारी समाज के लिए इस संसारिक भोतिक सुईधा के लिए संसारिक प्रकृति के लिए अब बताईए संकट हम जहलते हैं कि भगवान ने जहले संकट किसने जहले मेहनत किसने करी भगवान ने की ना फिर भी हम भगवान से कहते हैं भगवान ने हमारे लिए किया क्या भगवान ने हमारे लिए किया क्या अब बताईए हमें कि भगवान ने जो किया वो क्या हम कर सकते हैं कर सकते नहीं कर सकते हम बिलकुल नहीं कर सकते जब साथ दिन बाद इंडर ने शमा मांगी गिराज को पुना साथ कोस्मे करके इस्तापित कर दिया आज देखो कनया की बाते तो आज प्रतेग ब्रजवासी के मुकमंडल में यहां तक की मतरवा में महाराज कंस को पता लगा कि छोटा सा नंद के लाला ने साथ कोस के गिराज को चोरियासी कोस में पहला दिया और ब्रजमंडल में तो देखो जब से गिराज उठाया है तब से लगा। क्या नंद के घर क्या लाला का जनब हुआ यह शोदा ने क्या पूत को जना है देखी एक बात कहूं वो मा और वो पिता कब प्रसंद होते सबसे ज़्यादा सबसे ज़्यादा खुशी कब होती पिता जी और माता जी को बेटे बेटी का जन्म होता है तब नहीं बेटे बेटी का जन्म तो होता है तब ठीक के परिवार वाले खुशिया मनाएंगे मा तो कहेगी कि ऐसे बेटे बेटी को जन्म देने से तो दिनी देना अच्छा क्योंकि इतनी प्रसव पेड़ा होती है सबसे ज़्यादा माता पिता को खुशी कब होती है कि जब बेटा पिता के पास जावे और कही कि पिता जी आज के बाद आपको काम नहीं करना है आज के बाद पुरा कारोबार में समालूंगा आप आराम करो तीरत यात्रा पे जाओ उस दिन पिता का सीना खुल जाएगा और पिता अपने बेटे को चाती से लगाकर मंत रदे से प्रसंद हो जाएंगे कब होते हैं पिता सबसे ज़्यादा खुश जब बेटा जाकर कहें पिता जी को पिता जी बापको काम धंदे करने के जरूरत में अब घर परिवार में समाल लोंगा और बेटी का जन्म होने पर हमारे घर से माईके से सुस्राल जाएं और सुस्राल से समाचाल लाएं कि आपकी बेटी तो लक्षमी हमारे घर को पुर एक सुई में पुरो दिया एक माला में पुरा दिया ऐसी आपकी बेटी महालक्षमी है ते किसके लिए हैं यह आपके लिए हमारे लिए अपने लिए आज देखो ब्रजवासी सारी बाला है सारी गोपिया, सारे गोप बुड़ी बुड़ी गोपिया भी कनया को देखो प्राप्त करना चाती है बुड़ी बुड़ी गोपिया को नहीं है जिब्बा लड़ खड़ा रही है वो भी कनेया को पाना चाहती है पाने पाने में अंतर हैं साफ पाने का अभिप्राई किसी गलस संगा को नहीं है पाने का अभिप्राई है मा भी तो चाहती है कि मेरे घर बेटा जैसा, मेरे जैसे कनेया जैसा बेटा आवे, जो बुड़ी गोपिया है, गुजरने, वो कनेया को पोते की रूप में पाना चाहती है, जो जवान गोपिया है, वो कनेया को पुत रूप में पाना चाहती है, जो यूती है, वो कनेया को प प्रेम है असंसारी के प्रेम नहीं है गोपी का आर्थ होता है आत्मा और कृष्णा है परमात्मा आत्मा और परमात्मा का जो प्रेम है वही गोपी कृष्ण का प्रेम है आत्मा तो पलपल यही चाहती है पलपल आत्मा तो यही चाहती कि मुझे कृष्ण प्राप्त हो मुझ दूर करने वाला दूसरा कोई ने विशय है और जो विशय है ना वही वासना के कारक है लोब के कारक है अंकार के कारक है और नर्क भेजने का पूर्ण हमारे जीवन में सयोगी है नर्क भेजने का पूर्ण सयोगी कौन है यही कारक है आज हरी की क्या क्रपा होती है आज कनया देखो दूसरे दिण गिरराज को रखने के दूसरे दिन निकले न तो ब्रजबासी जो हम उम्र गोपिया है ब्रजबाला है कनया को देखकर देखो गुंगट लेकर लगजा कर रही है जैसे कि आद्धा पत्नी सुन्दर हमारे मंतर्पी में बेट गया हुँ मेरे मन को बागया पसंद आ गयार मेरे मन को भागया मेनो साब राचलो ना पसंद आ गया राचलो ना पसंद आ गया मोरम गुट वो हमोर रेवारो वोर भुट वोर भुट वोर बेवारो वो चिति तिरे ची चित बन वारो वो प्रज का वो ग्वाला मेरे मन को भागया प्रज का वो ग्वाला मेरे मन चला गया मेनो साब राचलो ना पसंद आ गया मेनो साब राचलो ना पसंद आ गया मेरे मन चला गया मेरे मन चानका वो ठाचलो TRAB वो ऱो बो गवाला मेरे मन चलाचलो वो बढ़द आ गया मन चला आ भाचलो ब। कं आ गया गया मूग नाबना सलो ना पसंद आगे जब कानाटी मुरली बाजी पत जड़ में सावन सालागे मुरली की धुन पे सब को नचा गया में जो सावरा सलो ना पसंद आगया हरी बोल बोले साम संद सरकार की आगे कर लिए कर दो कर दो कर दो कर दो गुला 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 जब जब मुझे बेरी उठा सवा माई तेने को नड़ी आ रही राखाई मुझे सामरा सलोना पसंद आ गया मुझे सामरा सलोना पसंद आ गया बोली सामसंदर सरकार की सारी प्रजवाला को प्रजवासी गोपियों की मन रधै में सामसंदर ऐसे बेट गए ऐसे बेट गए ऐसे बेट गए क्या सामसंदर सरकार देखो आज जिसे निकल के गलियों में जाते तो ब्रजभालाए गुंगड़ लेकर देखो रास्ता दे देती है जिसे कि 50 वर्स के 100 वर्स के जब बुड़े गुजरनी जा रहे हैं ऐसे बुड़ी बुड़ी गुजरने भी देखो रस्ता दे रही है ब्रजवासी सारी गोपिया के मन तरधही में देखो कनया को ही प्राप्त करने का भाव है हरी की क्या क्रपा हुई आज ब्रजवासी सारी गोपिया विशार करने लगी कि हम कनया को प्राप्त कैसे करें आज ब्रजवासी सारी गोपिया देखो इकटी होती है संत महात्मा से परामर्ष लेती है और यमना तड़ जाती है व्रंदावन में एक रेती बड़ा बड़ा आसन जगे देखती है वही कात्याईनी माता का इस्तान कात्याईनी माता की प्रतिष्टा कर देती है मुर्ती माता कात्याईनी की बिठा देती है अजस्त पूजा जगदंबिका कात्यायनी की प्रतिष्ठा करती है जो अध्यायनी माता जो व्रंदावन में कुशेशबात है साथ जो व्रंदावन में धाम है जो साथ कोस कि गिराज के अगर आपने आप लोगों ने अगर परिक्रमा कर ली तो वही आत्मा और परमात्मा का मिलन का सादक बन जाएगी और व्रंदावन में एक और विशेश बात है कि जो कात्याईनी माता की जो प्रतीमा है ना वो किसी आप और हमारे दुवारे स्तापित नहीं है वो गोपियों के दुवारे स्तापित है और जिस बेटी का जिस भाई का विवान ही होता है मात्र कात्याईनी के दर्शन कर्म से प्रातना कर लेता है तो उसका विवास शिक्र हो जाता है आज वही कात्याईनी माता की प्रतिष्टा की आज सारे ब्रजबालाय रोज पूजा करती है और रोज कात्याईनी माता से केती ही कात्याईनी माता है माहमाया हमें कृष्ण की ही प्राप्ति करवा हमें कृष्ण ही चाहिए और कृष्ण से ही विवाह करना चाहती है हरी की क्या क्रपा हुई मेरे गोविंद की क्रपा से देखो आज नित नित कात्याई ने के पूझा करते एक दिन कनिया ने विचार किया कि रोज तो गोपिया दिगती है आजकल दिखती नहीं है कहां क्योंकि अब ज़्यादा समय वो कहां देने लग गई है मंदीर में कात्याई नहीं माता के यहां तो आज सारी ब्रजबालाय को दिखाई नहीं दिने कनिया को भी चिंता हो नहीं सारी ब्रजबालाय कहां गई सारी गोपिया कहां गई कनिया डूंड तो डूंड तो वहीं कात्याई नहीं माता के मंदीर पहुंचे वही जब मंदीर पे कात्याई नहीं माता के मंदीर जब कनेया पहुचते हैं वही कात्याई नहीं माता के मंदीर पे सामने बड़ा सा जुंद लगा हुआ है और उसी जुंद में देखो सभी प्रजबालाएं हैं और उन्हीं बालाओ की संग मेरे सामसंदर बिराजमान हो गए और कहने लगी कि ये गोपिया क्या कर रही हो कि तुझे क्या करना हम क्या कर रही है तुझे क्या करना है तुझे कोई काम ही क्या हमसे कुछ लेना देना है क्या तुझे रोका टोका मत कर हम मन करेंगे सो करेंगे कि यहां माता की करपा हो मा की करपा हो महा तो दुसरे की करपाई की आवशक्ता ही नहीं है संसार में रिस्ते कितने हैं कितने रिस्ते हैं दादा दादी काका काकी चाचा चाची मामा मामी नाना नानी हर रिस्ते में आगे को ना रहा है हर रिस्ते में आगे कोन आ रहा है पुरुश और एक मा और बाप का ही ऐसा एक रिस्ता है कि उसमें मा आगे आ रही है मा और बाप का ही एक रिस्ता ऐसा है कि जिसमें मा आगे आ रही है और बाप पीछे आ रहा है कोई बोलता है बाप मा कोई बोलता है सब करें क्या कहते हैं मा बाप पिले मा फिर बाप और सब रिस्ते वे आगे को पुरुश आगे लेकिन मा बाप के रिस्ता है कि इसा रिस्ता है कि इसमें मा आगे होती है और मा की जहां करपा होती है माहा तो किसी और की करपा की आवशक्ता नहीं होती है हरी की क्या करपा होती है आज देखो कनिया गोपियों को पूछने लगे गोपियों ने डाट फटकार का भगा दिया आज देखो मेरे सामसंदर सरकार देखो आज अपने आते हैं गोपिया देखो कनिया को प्राप्त करने के लिए पूजा तो नितनित करती है लेकिन वही आएक अधम पाप भी करने लग गई गोपिया नित्य पूजन करने जाती रोज पूजा तो रोज करने जाती पानी का मटका ले जाती यमना इसनान करती मही का त्याइनी को जल चड़ाती पूजन करती और मटका भरकर लियाती लेकिन यमना इसनान करती न तो यमना इसना निर्वस्त्र हो करती है, एक दिन कनिया ने विचार किया कि गोपियों की बड़ी आद आ रही है, गोपियों को देखने के रिए उसी मंदीर पर गए, मंदीर पर दिखाई नहीं थी ना मेरे सामसंदर को गोपिया, कनिया ने विचार किया कि यमना पर नहाने करें देखकर आंगा आज कानिया देखो आज यमना टड़ जाती यमना टड़ पर देगे तु सारी गोपिया निरवस्तर इसनान कर रही है वस्तर भार पड़े मठके भार रखें हुए तुम गलट काम कर रही हो कि यह सई बात नहीं है कि यमना इसनान करते हैं निर्वस्त्र होकर यमिना में जल भगवान रहते हैं वरुन रहते हैं और उसी जल में वरुन का भास रहता है और वरुन कवास होने से जब निर्वस्त इस्तनान आप करोगे तो वरुण का अपमान होगा और आपका भी सतिवत धर्म का आपको पाप लगेगा हरी की क्या क्रपा होई मेरे गोविंद की क्या क्रपा होती है आज देखो सारी गोपिया ने ऐसा डाटा मेरे सामसुंदर को और गुठनों से भार नहीं है बड़ी-बड़ी बात करता है हमें सिखाने चलाए सिखाने कर आपको आदेश नहीं देता है क्या निर्वस्त यम्ना ने करो वरून को नहीं पूरुष है और सतिवत धर्म के अनुसार पर पूरुष को सपन में भी दरशन करना पाप है पर पूरुष हमें काम की दस्टी से देखे या हमें निर्वसर देके तो भी पाप है तो वरुन तो क्या निर्वसरा आप इसनान करोगी तो पाप ही ना कोफिया गोपिया ने डाट दिया बड़ा समझधार बन रहा है कनया कहने लगी के इसे नहीं समझेगी इनको तो कुछ न कुछ इनको लाइन लगानी पड़ेगी आज देखो कनेया दूसरे रोज गोपिया फिर निकलती है कनेया देखो दबे पेर पीछे पीछे आ रहे हैं गोपियों ने मटके रखे वस्तर उतारे यमना में जाकर देखो इसनान किया इसनान करते हुए जंडे लहराते हैं सारे तांग दिए और सामसंदर बेट गएं वही पर और बीटे बीटे विचार कर रहे हैं कि अब देखे मेरी और गंटे-दो गंटे-चार गंटे होगे कनेया के ओर देकी नई री क्य cánets नान करने में ते यई S''ी मनमस्ता हुई एसी मनमत्त हुई कि वो कनिया को तो भूली गई बस आपने जलकीडा ही कर रही कनिया ने विचार किया कि आप तो इनको मेरी तरफ आकरसित कैसे करो कनिया ने देखो अपनी कमर से बासुरी निकाली उसी कदम के पेर पे जंडे लटक रहे और वहीं मिटी मिटी बासुरी बज गई है छलो बहाँ ल्किलो जैसे भार आने लगी ना तो मट्के पड़े हुए लेकिने वस्र नहीं है गोपी कहने लगी起 दूसरे से एहां वस्रत कहा गए है इदने प कहने लगी कि अरे वस्र यहां को बढ़े ऊपर ने कहने लगी अरे मेरे भी माहा है तिसरी कहने लगी अरे मेरे तो और उपर है चोती कहने लगी कि माहा भेजा किसने पांच मीने कहा कि कोई तो ले गया होगा छटवी बोली कि कोई ले जाने वाला दुसरा कोई नहीं है वो कोई पेर लटका कर बेटा है साथ भी बोली कि पेर ल अपनामे भी खडब tresp़ सन्ती जा रही है कनया के लिचार करने गरवड हो गई कनया ने बासुरी रोकी होई लज़ा कर बासुरी ने घीक यह लगजित होने लगज़ा के लिखती लग दारती हुए वह स्टय रही है कि रीकमागाती ने हमारे वस्रेंने पहल स bottian और कब लीए और कब में लोटा हूँ किस बा AT के लिए कि ये जो तेरे साथ में लगे हूए कि मैंने ना लिए हैं ना में लेता हूं ना लिए लेकिसी को देता हूं और जिसको मैं देता हूं जिसको मैं देता हूँ अगर वो समाल के नहीर लेता है तो उसी कोई धोने के लिए नर्क में जाना पड़ता है एक कपड़े तो प्रकृती ने तयार किये ना एक कपड़े किसने तयार किये प्रकृती के दुवारा तयार हुए ना लेकिन ये पंचतत्व का जो सरीर है परमातमा देता है और इस पंचतत्व के सरीर को हम गंदा कर लेंगे पंचतत्व में बेटी वे आतमा को गंदी कर लेंगे तो हम धोने के लिए कहा जाना पड़ेगा नर्क में हमें जाना पड़ेगा कि अज शियति एक वस्थ फ्र नहीं है तुम्हार को डारते की बड़ी हिए आपढ़े समझसार बंदद रहा बोस्थ सवस्थ दे रहा चायत करनगी यक्ट काम करो पहले मैं या को जैक सिकायत करता कि कहा है लाला देनिया के नहीं दीन हैं welcome कर दो यह समझाया था ना मैंने कि उम्छा आक्रत्य निपनुमस्ण कर रहेंघी है फिर वह समझ में नहीं हाई आज भी नहीं हाई अगर सदर्बाइब आई अगर जाए देखर करके भाहर आओ दूसरी गोपी कहने यरे मामा कंश को सिकायत करेंगे और तुछी इतना दंद देंगे कि कर देंगे की आदे बार बार कनिया को डरातीं ऐकन नहीं मानतें अब कनिया को ब्रजवासी गोपियों में गोपी तोड़ा बुद्धी माने बुद्धी का विवेक का पढ़ी चाहिए देती हूँ कहिने लोगी एक अन्वा अरे लाला तु तो मेरा लाला है रहे अरे कनवा तु ये काम कर देके तु जब भी मेरी गली में आता है और तुसे मैं कितना लाड़ा लडाथि। मैं लोगी हो तुम्हें मांखन मांखन जाए मुझे बिल्कुन नहीं चाहिए अगर आपको कपड़े चाहिए आपके चीर चाहिए आपके वस्र चाहिए तो पहले आप एक काम किरिए कि भार आ जाओ एक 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 वस्र ने लिजिए बाद में देखेंगे माकन वाकन तो आज ब्रजवासी गोपिया बड़ी शर्मिंदा होती है आँखों में आसु आ जाते और कहने लगते है शाम सुन्दर हमें शमा कर दे आज के बाद कभी भी हमें ये गल्ती नहीं करेंगे आज देखो मेरे साम सुन्दर कहें देते हैं कि तुभी गल्ती की सुज़ा तो तुम्हे मिलनी चाहिए आज वस्र चाहिए तेक्ए कर के भार आज एक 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 이ए गोपिया देखो आज सबी को वस्र देते आज जिसे गोपिया भार आई गोपिया लग जाए मान हो जाती शर्मा जाती ये और आपना सर्वत्रकनिया को मान लेती लूट देले गया दिलजी घर सवराजा दूगरí यादी घरी डाट नियुकर के ले गया सवराजा दूगर ओ सावरा मेरा सावरा लूट खेले कया दिल जिगरे सावरा जावरा लूट खेले कया दिल जिगरे सावरा जादू गरे मैं तो गई बरने को यमना से पानी मैं तो गई यमना को बरने को पानी देख छबी नटकट की हुई में दिवानी उतने मारी जो उतने मारी जो तिरची नजर हो सावरा जादू गरे सावरा मेरा सावरा मेरा सावरा वोली सामी सुन्दर परकार लेकी बाके भी अरिला लेकी यहो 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 कान सुनी बासुरी की जुद बुद मेगोई तान सुनी बासुरी की सुद बुद मेगोई भूल गई लोग लाज बस तेरी मेगोई छोड़के तुझी को जाओंगी नए सावरा जादू गड़ लोट खेले गया दिल चीकर ये सावरा जादू गड़ अधि गड़ की सेवा देते वे साम सिंदर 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 अगे में रहते वे ओ बांदली रमन तुझी से आशा की लड़िया यही है तमना तुझी से आशा की लड़िया यही है तमना तुझी से जीवन की घड़िया तिरे चर्णों में तिरे चर्णों में जाए गुजरी सावरा जाजो गर लूटके ले गया दिल चिगरी सामरा जाजो गर ले गया दिल चिगरी सामरा जाजो गर वो सामरा जाजो गर साविरा जादुवे विए जादुवे सान संदर सरकार की जयो असरास भिहारी के चरणों में ही आस करके सारी गोपिया बेठ जाती है विचार करती है कि पुरी उमर्स आये गुजर जाये तेरी चरणों की ही दासी बन कर रहो और एसी प्रित लगाई सारी गोपियां ने एसी प्रित लगाई कि तन मन से तन से मन से आत्मा से तो वो सारी गोपिया बावरी हो गई कनेया के लिए आज मेरे ब्रज मंडल में बड़ा आनंद है कनिया नित नित देखो गोचारन करने जाते नित नित आते ब्रज बाला है नित नित भगवान के दर्शन पाती जब भी कनिया बासुरिया बजाते आनंदित होते एक दिन कनईया करम के पेड़ के नीचे देखो बासुरी बजा रहे हैं ब्रशुभान जी की लाडली माता राधा चरणों में बेटी हुई है कनईया मेरे कनईया के गुठनों के उपर शीर रखकर देखो आज मेटी मेटी बासुरी मेरी साम सुन्धर की सुन रही है आज देखो वही बासुरी की सुनक सारे ब्रशमंडल की बाला है सारी गोपिया आज वसी कदम के पेड़ के समीफ चली जाती है राधा रानी तो भगवान के चरणों में भगवान कनईया की गुठनों पे सीर रखकर बेटी सारी गोपिया देखो आज भगवान के सम्मुख बेटी बेटी सभी बासुरी को सुन कर रही है सभी सुन रही है जब कनईया बासुरी बजाते बजाते जैसे ही कनईया की आँखे खुली न तो देखती है कनईया सामने देखती है कि सारे ब्रशमंडल की सारी गोपिया सारी बालाए और राधा सम कि यहां क्या कर रही हो आप यह समय तभी तो ग्रस्त जीवन पालन करने का है इस समय तो घर का भूजन बनाना आए बच्चों को तैयार करना भूजन पवाना है पती की सेवा करना है ग्रस्त जीवन का कार्य करना है गाय का दोहन करना है यह काम रहता है और तुम इस समय यहां क्या कर रही हो को नहीं को वहीं गोपिया डारती हो केने लगती है हमने हमने कितनी बार सामसंदर तुझे किये दिया रहे कि तु बंसी मत बजाया कर जब तेरी बासुरी तु तो नहीं बुला रहा है लेकिन तेरी बासुरी में ऐसी चाहत है इतनी विवेकता है इतनी शहलता है और इतनी अपना पने के हमारे पेर तेरी बासुरी के आवाज को सुनकर तेरी बासुरी जब बस्ती है ना कनिया हमारे पेर रुकते नहीं हम सार सुदबुद भूल जाती हैं बावरी सी हो जाती है पागल सी हो जाती है और हम तेरी बासुरी के जांबस्ती है हम हमारे खीचे चली आती हैं करें जब तेरी बासुरी बस्ती है जब में हम भोजन बनाती है तो घर में चूला है उसमें आग जलाते हैं तो आग जलाते तो वही लकड़ी सुकी लकड़ियों में से पानी आ जाता है और चूला बूझ जाता है रहे तो चूले में से जब दूँआ आता कि दूँए से बूझे वे चूले टिस तो भोजन नहीं बन सकता रहे कि ठीक है तो क्यों लकड़ी पानी दे रही पती की सेवा क्यों नहीं करते पती की सेवा करने चाहिए एक गोपे उठा कर कहने लिए कौन से पती की सेवा करे ये पती तो हाड मासके हैं ये पती तो सब हाड मासके हैं और ये प्रभू आप तो जगत के पती हैं और जगदीश् और अधि उन पती तो यहीं तक साथ देंगे पर आप तो हमें जीवन जन्म जन्मानतर तक इस लोग में तो क्या सरवत्र जितने भी लोग हैं महांतक साथ देंगे और आपके चरणों के हमें दास्य बना लेंगे अगवान कनिया देखो गोपियों को अने इक तरीके से समझाने का प्रियास करते हैं गोपिया देखो आज कनिया की बात एक नहीं सुनती है और कनिया को कहने लगते हैं बड़ा समझदार बना चला हैं हम क्या तेरे पास चोड़ी आए आज के बाद तुबासुरी मत बजाना आज के बाद तुबासुरी मत बजाना तुरे पास ही नहीं आएंगे आज सारी गोपिया देखो नाराज सी हो जाती है आज नाराज होकर मुँ फुला कर बेड़ जाती है इतने में एक गोपी ने सुन लिया गोपी आकर कहने लिगी रादा आप भी बड़े हमारी वाली हिमत बनो हमें पता है कि तुमसे सामसंदर वो ज़्यादा प्रेम करते हमसे तो फिर भी कम करते है जानते हो माताओं में सबसे बड़ा अगर वासल ले अगर कहां प्रेम है तो म माओं के रखें में क्या फुट फुट कर बरी है इरिशा अगर सगी भें भी अच्छे साड़ी पहन ले अच्छे गेहने पहन ले तो उससे भी रिशा कर वेटती है आज देखो राधा तु सपोर्ट कर रही है, राधा मेरी सामनी मेरा देखो दास, वही सामनी जो भगवान कनिया की सामनी है, आज वही राधा ने जब गोपियों की बढाई करने लगी कि इसा मत करा करो आप, इतने में गोपी ने डाट दिया हो, बड़े समझजार बन रहे हो हम जानते हैं, तु मूँपे क्या राधा, तु मूँपे बरसमान जी की तो लाडे लिये हैं, होगी तु बरसमान जी की लाडे लिये, लेकिन हमारे सामने तेरा ये चरितर नहीं चलेगा तो होगी होगी तो तो हमें क्या कहती है हम जानते हैं कि तिरसे कनिया अदिक जादा प्रेम करते हमसे तो कम प्रेम करते और कनिया और राधा रानी देखो मनी मन आज देखो विचार करते हैं कि इन गोपियों को कैसे समझाओ कि भूपियों कर दो कर बोटा करें लगी कि ही कणिवा आज के बाद तुम आसुरी चाहें कि कि अच Nati अब देखो कनेया कुरात्री में अपने घर आ गए राधा रानी भी वरसभान जी के लाड़ली वरसभान आ चले गई प्राते कनेया फिर आज उसी कदम के पेड़ के यहां पोचे वही राधा घर आश आ गई राधा रानी देखो कनेया के चरणाओ में बेड़ गई राधा रानी के पास में चiltव देखो कनेय बासुरी रग दी है राधा गेएगिने लगी का prompt कित्यूद आपकी बासुरी को स्रवन करने तो आई हूँ आपकी जो चित्त रधय हैं उसी को तो पाने आई हूँ और बासुरी ही सुनना चाहती हूँ है केश्व मुझे बासुरी सुना दीजिए भीको मेरे साम सुन्दर दुनिया की राधा राने की कभी बात नहीं टाली है मैं कल के और क्रिष्णा पंचतत्व का सरीर है आज देखो राधा रानी की आतमा करती है आतमा सो परमातमा आतमा ही परमातमा है अब आतमा के रही है कि मैं बासुरी सुनना चाहती हूँ अज जैसे अब आतमा रुपी राधा ने कहा अज कनया ने वही रखी हुई माता राधिका ने बासूरी ले कर देखो आज सामसंदर के हाथ में दे दी सामसंदर ने डोनों हाथों से बासूरी पकड़ी अपने ओठों पे लगाई और बासूरी बजाना प्रारम्ब कर हे शाम तेरी बनसी पागल कर जाती है मुस्तान तेरी मेथी पागल कर जाती है मुस्तान तेरी में जाती है मुस्तान तेरी में जाती है ना जाने क्या करती जब बास की होकर भी दुनिया को नचाती है जो साम तेरी बन सी पागल कर जाती है बोले बासरी वारे की मुस्तान तेरी में जाती है तुम गोरे होते जो ना जाने क्या करते तुम गोरे होते तो ना जाने क्या करते जब काले रंग बेबी जब काले रंग बेबी दुनिया मर जाती है परसाम तेरी बन सी पागल कर जाती है पागल कर जाती है बोले बाके भी हरिला लगी कभी रास रचाते हो कभी बन सी बजाते हो कभी रास रचाते हो कभी बन सी बजाते हो कभी माकन खाते हो जब माकन खाने हो जब मन में आती है तो शाम तेरी बन सी पागल कर जाती है ओ शाम तेरी बन सी पागल कर जाती है बाकल कर जाती है भागल कर जाती है पागल कर जाती है को नी शाम सुन्दर सरकार की सुन्दर के शरोप का चिंतन किया कि तीज बास रूपे इत्रा रहा ना अगर इसोने की होती तो तो क्या करता आज गोपियों का उलाना सुना कनया देखो राधारानी को लेकर वही अंतर ध्यान हो गई जब अंतर ध्यान हुए मेरे कनया हरी की क्या क्रपा होती है आज यसी कनया की बासुरी बजी सारी गोपिया गोपियों को देखा कनिया राधारानी को लेकर वासुरी के साथ मेरे को अंतर ध्यान हो गए जैसे अंतर ध्यान हुए ना आज देखो सारी गोपिया ब्रजबाला है वह आउरी सी हो गई हरी की क्या क्रपा होती है, मेरे गोहिन की क्या क्रपा होती है आज सारी ब्रजमंडल की सारी गोपिया देखो आज ब्रजमंडल में आज रोने लगा जाती है अज रोकर देखो कनिया को उसी ब्रजमंदल में कदम के पेड़ के आस-पास कनिया को ढुणना प्रारंब कर देती है जब कनिया को ढुणने लगी न तो कनिया का कोई अतापता नहीं मिला जिस कनेया जिस रास्ते से आये ना उन्हीं चिन्नों को जब उन्हीं चिन्न बालू जब रंदावन है और रंदावन में बालू अधिक है जो धूल है उस पर भगवान हरी की चन्रन चिन्न है उन्हीं चन्रन चिन्नों को लेती है और वही गोपया अपने पुरे सरीरे पे एक गोपी थे तन्हे जंगल में चली जाती चलती जारे चलती जारे चलती जारे जब आगे बढ़ी ना तो भगवान कन्यए का जो उपवस्त्र है वही उपवस्त्र गिरा हुआ पाती है जब उपवस्त्र देखती है आज उसी गोपिये ने वही उपवस्त्र को अपने सरीरे पर ओड़ लिया और वही ऐसी बावरियों करें इसी नाचने लगा जाती है इतने में दुसरी गोपी आ गई दुसरी गोपी आकर क सूद आतिर कहने लगती कि कनिया नहीं दिया बहनी यहां से मिला मुझे तो वह गोपी कहने लगी कि जब इदर ही गए है सामसंदर अब आगे बढ़ते तो वही गोपी को एक मोरमुगुट मिल जाता है मोरका पंक मिल जाता है आज वसी गुपिन वहीं मौर पंक अपने सिरिपे लगा लिया, पीतंबर ओड लिया और पीतंबर ओड के जैसे आगे बढ़ीना, आज कनया कहान नहीं मिलते है, आज ब्रज मिंचल के सारी गुपिया, ब्रज बाला आए, फूट पूट कर रोने लगा जाते, फूट पूट कर रोने ल व्रन्नावन को गोकुल को छोड़कर मत्रवा जाना है नाना उग्रसेंद को बंदनों से मुक्त करवाना है माता पिता को कारागर से मुक्त कराना है और दुष्ट कंस को मित्यू के घाट पहुचाना है और ये गोपिया इतना मुझसे आज प्रेम कर रही है अगर ये प्रेम करती रहेगी तुमैं इनको छोड़ कर कभी नहीं जा पाऊंगा और यह मुझे कभी नहीं जाने देगी करेज ब्रूरि बनाने के लिए लीरह रस रहे लेकिन नेकॹन गोपय तो इतनी बावरी नैंप्ए इतनी बावरी हो गई क्यों ब्रूने चर करने लेगा लगे कि अब कनया नहीं तो क्या बात है कोई बात नहीं है हम कनया को हम बुनाते है आज देखो उसी वरंदावन में रासमंडप सजा लेती है जब रासमंडप सजाया उसी रासमंडप में देखो आज जो रास रचा था उसी रासमंडल का एक दुआर वही रासमंडप में सार और यहां जो रासमंदप सजाती रासमंदप सजाकर देखो आज देखो आज वही गोपिया मिलके एक गोफिय को कृष्ट स्वाइफ बनाया गया एक नंद्रादी अधनी है दौण एक है वही दौण पर दो गोपिया खड़ी होगे केहने लगी कि इस दुआह से किसी का प्रवेश नहीं कोगा बात्रच यहां कियो रासमंडब पर पुरुष का प्रवेश क्यों नहीं है एक बड़ीविशश बात है यह पुरुष का प्रवेश निशेज माना गया है ना क्यों बहुले नाद भी नारी बन कर और जहां ममता का भाव होता है वही राज सस्ता है महा आनंद आते और जितना रधै माओं का कुमल होता है जितना रधै मा का आनंदित होता है अगर मा किसी दुसमन का भी दूख देख ले न तो रोने लग जाती है और किसी की खुशिया देख ले जो गरीब है निर्धने असा तो इसको और हेल्प करने के लिए तैयार हो जाती है और आज भी आप देखी लिजिए हमारी भागवत में भी गड़ना अगर की जाए तो मात्र सक्तियों से रास भरा हुआ है और हमारे रास भ्यारी सरकार भागवत भगवान यहां भी राज माने तो यह रास मंड़प में माताओ कोई पात्रता है और कल्योग में तो माताओ की सईयोग से ही तो कता हो रही है और जो नालंदा पुरम की जो कता है यह मात्र सक्ति के दुआरा ही तो संपन्न हुई है और यह सोभाग का विशय है जिस प्रकार व्रंदावन में रास रचाता गोपियों के दुवारा और रास ब्यारी सरकार वहां पधारे थे वैसे ही आज नालंदा पुरम की सारी माताए उन्हें रासमंडप सजाया और इस रासमंडप में भागवद भगवान बाके ब्यारी ब यारसल बाके दर्सन सबीने पाएं तो आज आप भी तो भागवत रूपी इस जिञान्यग्य के दर्सन पा रहे हैं य भी रासमंडप से कम नहीं है यह भी रास है यह अज हरी की क्या क्रपा हुई मेरे गोविंद की क्या क्रपा होती है मेरे गिल्धर सामी जी की क्या क्रपा होती है आज रास भ्यारी सरकार देखो वही रासमंडप में सजा वही रासमंडप में आनंदित हो रहे हैं सारी गोपी क्रिष्ट बनी है एक गोपी आज यशोदा बनी यशोदा बनी हुई गोपी बड़ी सी कृष्ण बनी है गोपी करिया बनी गोपी को ले लिया गोद में और अपना इस्तन पान करा रही है इसी गोपी का इस्तन जलक आया है कृष्ण बनी गोपी देखो आज इस्तन पान कर रही है सारे ब्रजमंडल वाले बाव विबोर हुए एक गोफी नंद बनी है नंद बनी के देखो आज बधाई बाट रही है शुपकामना बाट रही है हरी के क्या करपा होती है वही एक देतनी बनकर पूतना आती है और आकर देखो वही कनिया को उठा रहे ले जाती है आज कनिया देखो पुतना बनी गोपी का भी इस्तन पान करती है जैसे इस्तन पान किया ओ वही कृष्ण बनी गोपी देखो आज पुतना बनी गोपी के इचाती पर बेट जाती यही द्रश्य भगवान भोले नात देख रहे हैं वही द्रश्य हम भगवान भोले ना देक रहे है 2020 अभर भोले ना नने विचार किया कि है पार graffiti कहा तैयरी कर रहे थियुक्त सश्जान अठैप्य न म्यता पारम्थी तयार होकर और म्यता पुछ उत्हार होके जाने लगी न गदा भूले ना जिननले के रेवी कहा जा भुलिना जी कहने लगी कि राजबियारी सरकार में आप अकेली जा रहे हैं में भी संग में चलूँगा जैसे संग की बात आई जैसे संग की बात होती है माता पारवति ने कह दिया कि महां नहीं जा सकते कि क्यों महां क्यों नहीं जा सकते कि मह पुर्शों को जाना वर्जी थे और महा देव आप तो पुरुश है वो तो महिलाओ का है भगवान बोले नाजी कहने लगे कि वह ज़रा देखो सही क्रिष्ट बनी क्रिष्ट ना है ना अतापार्वती कहने लगे कि माक्रिष्ट नहीं गोपी यह वह लिए भगवान सामसदा सो पहचानी नहीं पारे ससंदर रासमन्डप है जैसे ही कहा ना इतने में देखो उनी ब्रजबालाओं का रासमंड़ा पे मेरे सामसंदर सरकाराधा के साथ प्रगट गए जैसे रास लिला में देखा भगवान कनिया और राधा को इतने में भगवान बोले नाथ कहने लगे के पारवती अब बता पुरुस को जाना वर्जी ते तो कनिया क्या कह रहे माता पार्वती कहने लगी बोले नात जी कि वो तो उनके लिए तो रास सजाई है उनको तो जाना ही रहेगा कि वो तो राधा के संग नाचेंगे आप कितके साथ नाचोगे मैं संग चल रहे हैं न मैं संग चलू न आज देखो माता पार्वती को आज माता पारवती को ले कर देखो आज किलाश पति भगवान भोले नात रास भियारी सरकार देखो आज पदगमन करते हैं आज रासमंडप में एक दिन वो भोले भंडारी बनकर आये ब्रजनारी बिरज में आ गई हैं एक दिन वो भोले भंडारी बनकर सुंदर नारी बिरज में आ गई हैं पारवती दे मना किहारी रामा नेत्रिपुरा बिरज में आ गई हैं एक दिन वो भोले भंडारी बिरज में आ गई हैं बिरज में आ गई हैं वारिवती से बने में भी चलूँगा तेरे सांग में तेरे सांग में वारिवती से बने में भी चलूँगा तेरे सांग में तेरे सांग में राधा संग शाम नाचे में भी चलूँगा तेरे सांग में तेरे सांग में राधा संग शाम नाचे में भी चलूँगा तेरे सांग में राधा रचे गा प्रज में भारि राधा रचे गा प्रज में भारिवती से आगईं मिरज में आ गई ओ मेरे बोले स्वामी किसे लिजाओं तुने संग में अपने संग में ओ मेरे बोले स्वामी मेरे जनुगा तेरे संग में अपने संग में शाम के जिवावा कोई मुझत ना जाए राज में महरास में शाम के जिवावा कोई मुझत ना जाए राज में हसी करेगी प्रिज की नारी हमानों बत हमारी बिरच में आ गई है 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 मुझे कोई न जाने इस वाज में इस राज को तेरा बना दो मुझे कोई न जाने इस बात को इस बात को मैं हूँ छईली तेरी एसा बता दो मुझे राज को बिज राज को में हूँ सहली तेरी एसा बताना बिज राज को बहन के ताजी निकेत वाले चाले चले मत्वारी गणड़ में आ गई बिज राज में आ गई है विरज में आ गई है बोली ब्रिज बिहार इलाले की जोसे शेबर पहुचे बहुचे बहुचे भूलेनात जी जेबर नाट जी पहुचे दौर और दो पिया खड़ी है माता पारवती को तो प्रवेश दे दिया भोले नाजी को मना कर दिया कि आपनी जा सकते हैं आपका प्रवेश जाई नहीं सकता आज भोले नाजी को साप साप मना कर दिया भोले नाजी से को मुल लटका कर यमना टड़ जाते हैं यमना टड़कर यमना में इस कि जुटा बनार या को आज लेगा इत्यादी पहन का नखर बोले नाजी रास बंडप में जहें करने लोगे ना तो उसमें भोले नाजी ने जिदुल पर बड़ा 2 सा गुंगट लेनिया तो देखो आज रासमंडप में प्रवेश्ट हो गया जिसे रासमंडप में पूछें आज भगवान प्वाइन करने लगे तो मैं आज असी गोपी तो मैंने आज तक देखी नहीं इतनी मोटी मोटी ताजी तगडी हो ना हो कोई तो है भगवान कनिया ने ध्यान से देखा जैसे भगवान कनिया ने ध्यान से देखा न भगवान ने उनी परदे के पेचे चुपे हुए भगवान भोले नात को देखकर आज देकन मन मोहन समझ गए कि ये और कोई नहीं शाक्षाद भगवान सामशदाशी आप में ऐसा नहीं कि सबको पता लग जाए और मेरी हसी हो जाए बोले नाज जी कहीं ने लगे इतने भगवान के ने कोई बात ने आ गए तो आप भी रासमंदप का आनन्द लीजिए मोहनत से दिल क्यो लगाया है किस ने लगाया है सब ने लगाया है तो फिर मसे जी सप्रकार हमारे भगवान विश्ण और भगवान साम सदाशीव आज साम सदाशी ने दिल लगाकर देखू नाज रहेगा है इसे आप मिलास प्यारी के दर्स मोहन से दिल क्यों लगाया है अचलिया से दिल क्यों लगाया है ये में जानू या वो जानी मुहन से दिल क्यों लगाया है ये में जानू या वो जानी हर बात निराली है उसकी हर बात में एक डेड़ा बने तेरे बात निराली है उसकी हर बात में एक डेड़ा पर तेरे से तेरे पर दिल क्यों आया है ये में जानू या वो जानी तेरे पर दिल क्यों आया है ये में जानू या वो जानी जितना दिली ने तुझे याद गिया उतना जगिने बदिनाम गिया जितना दिली ने तुझे याद गिया उतना जगिने बदिनाम किया ओ बदिनाम का ओ बदिनाम का फल क्या पाया है जिमें जदू या बोजाने बदिनाम का ओ बदिनाम का फल क्या पाया है जिमें जदू या बोजाने को ले साव सिंदे सरकार की दीरा हो देखो ऐसे काम नहीं चलेगा दो दो हाथ उटा के त्याली सेवा देखे तेरे प्यार में आधा पागल हो तेरे प्यार का में दीवारा हो दीवान का दीवान का पागल हो तेरे द्यार में दीवान का दीवान का पाया है ये में जानू या हो जानी ये में जानू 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 पुलिबा के भी हारी लाज की जय हो आज प्रच्बालाओ के मत्य में भगवान का रास मंड़प में दर्शन किया राज संपन्न करके भगवान अपनी धाम को चले गए अपने गोगुल में अपनी नगर को चले पोज़ गए हरी की क्या करपा हुई बड़ा रास्त जाया गोपियों का आज इतना प्रेम कनेया के प्रती की हर पल भगवान कनेया का ही गुनगान सारी गोपिया करती महात्येशोद निट्य कनेया को अपने हादों से भात पभाती ये निट्य कनेया गोचारण करके आते गोपिया भासुरी सुनती है मंगल मही बड़ा आनंद है अविम ही परमानंद है तो महा तो आनंद रहेगा ही रहेगा लेकिन मत्रा में बड़ा दुख है कि महराज कंस ने आज मत्रा की प्रजा के उपर अधिक टेक से लगा रखा है मतुरा की प्रजा बड़ी दुखी है मतुरा की प्रजा को यही चिंता सताई जा रही है यही दुख हो रहा है कि हिसा मसंदर सरकार आपने तो कपसे जनम ले लिया कब आओगे उस पापी दुष्टी कंस से हमें छुटकारा दिला अभी मुख्त कराओगे अब महमा जी का भी ध्यान रखलांगा तो अच्छो रहेगा निताई रास और माखने चोरी करिया करांगा तो प्रिकाम कहीं नहीं वेगा क्योंकि आज शायद विभावी है आपके नालंदा पुरम में बरात आ रही है ना कहां से दुवारी का से नालंदा पुरम में बरात आ रही है दुवारी का से तो भाईया ज़रा तैयारी कर लेना बेंड बाजे बरात की स्वागत की कन्यादान की दान में दान कन्या दान और कन्या का दान कुमकुम से होता है क्योंकि लक्षमी सुरूप जो कन्या होती है और लक्षमी का वास होता है कुमकुम में पुष्प में तो लक्षमी का दान करो या कुमकुम का दान करो या पुष्प का दान करो वही बराबर कन्या दान के बराबर पुन्य की प्राप्ति होती है कुमकुम भी अगर हम दान करते हैं न तो भी कन्यादान इतना पुन्य मिलता है पुश्म में भी लक्षमी का आवास होता है और बेटी लक्षमी होती है तो पुश्मो का दान करने से भी बेटी का दान इतना पुन्य मिलता है इधर कंस महाराज बड़े दुखी हैं लेकिन कंस के मुकपर सदेव भाई के बादल चाये रहते हैं जब रात्री में सोते हैं और गलती से कभी दर्वाजा भी बच जाए को सेना पती ने आकर बजा दिया तो महाराज कंस उठकर खड़े हो जाते और के अरे नंद का लाला आ गया मुझे मार देगा कंस दीन रात को भै ऐके क्रिश्णा आ जाएगा मुझे मस्तिकाइगा पिर्थन ने भी बुचार की कोरिय दियां टो क्लिएन तो करना चाहिए इसस इससे डर से मुख्त कैसे हो कंस ने चाण और मुष्टिक को बुला और कहने लगे कंस की जाओ जाओ और सेना लेकर जाओ और गोकुल में जो नंद का लाला उसको मित्यू के घाट उतार के आजाओ चाण और मुष्टिक दोनों महराज कंस के मंत्री कहने लगे महराज कैसी बात कर रहे हैं आप केसी बात कर रहे हैं अगर हम जाएं और जाकर आकरमन कर देंगे ना तो प्रजा में विद्रोग हो जाएगा और प्रजागन आपसे नाराज हो जाएगी हम जानते हैं कि महराज वो नंद का लाला आपका मित्यु का कार है कि महाराज चिंता मत कर जहां तक हम दोनों भाई जीवित हैं आप तक तो आने का संभाव नहीं नहीं है वो आप तक आने का विचार किसे कर ले कंस कहने लगे कि चानुर मुष्टिक आप मुझे पूर विश्वास है लेकिन मुझे बड़ी डल लग रही है किसी बहाने क्रिष्ट और बल्देओं को गोकुल से मतरा बें गोकुल से मतरा बुरा लिजिए गुकुल से मत्राने की जैसी बात आई कंसे कहने लगा ठीक बात है किसे बुलाए चाण और मुष्टिक कहने लगा कोई मेले इक्त्यादी का आयोजन कर लो यग्जी इक्त्यादी का आयोजन कर लो कोई आयोजन बना लीजिए कंस कहने लगो मेला भी लगा लो यग्य भी रख लो और यग्य में विशेश करके कृष्ण और बल्देव के लिए मल्युद्ध का आयोजन किया जाए और मल्युद्ध में तुम दोनों के दुआरा कृष्ण और बल्देव दोनों भाई को मित्यू के घाट उतार दो महारा ने सबा भुलाए सबा में उसी समय निर्ने कर दिया कि फला ने फला दिन दिन से मेला प्रारंब हो रहा है और यग्य प्रारंब हो रहा है और यग्य में विशेश मलियुद्ध है और मली युद्ध में चाणूर मुष्टीक के साथ जो भी युद्ध करेगा उसे विशेश नाम दिया जाएगा और जो गोकुल में रहते हैं नंद के दोनों पुत्र जो है किष्ट और बल्देव उनका बड़ा प्राक्रम सुन रखाए उन दोनों को बुलाया जाएगा और इंचाणूर और मुष्टीक से युद्ध किया जाएगा मेले का आयोजन किया गया सभी तैयारी कर दी गई अब निमंत्रण पत्र लिखे गए सभी देश देशांतर को बुलाया गया सभी प्रजागणों को निमंत्रण दिया गया ब्रजमेंडल के सभी नगरों में नंद गाउं उपनंद व्रंदावन गोकुल इत्यादी में निमंत्रण पहजा गया अब गोकुल में निमंत्रण लेकर जाएकुन गोकुल में निमंत्रण लेकर जाएकुन महीं कंस महाराज क्या अक्रूर जी नाम के यदू कुल के ही सेवा देते हैं दूर के रिस्ते में भगवान कृष्ण के अक्रूर जी काका लगते हैं कृष्ण कंस महाराज को पता लगा कि अक्रूर का और उस नंद का कोई रिस्तेदारी है दुनों भाई भाई लगते हैं तो हो ना हो काका कोई काका कोई भती जी को लेने भेजना चाहिए अक्रूर जी ने निमंत्रन पत्र अक्रूर जी के दुवारा निमंत्रन पत्र तैयार करवाया गया और वहीं निमंत्रन पत्र लेकर कंस आया कंस ने लिया हात्मर कंस कहने लग आप अख्रूर जी केने लिए महाराज इसी कुन सी बात हो गई कि अख्रूर जी बात कुछ नहीं हुई बात ऐसी हुई है कि मेले का आयो जन्हें मेले में हमने मल्युद रखाए और हमने सुनाए कि उसने पूतना को मार दी सटक भंजन को मार दिया तरणावत को मार दिया वकासूर अगासूर को मार दिया ऐसे महा प्रतापियों को महा बड़ी शक्तिशालियों को मार दिया हम उसका प्राक्रम देखना चाहते हैं हम भी तो देखे कि नंद के लाला में कितनी शक्ति है उस किष्णो और बल्देव में कितनी तागत है कितना पावरफुल है मैं देखो तो सही ज़रा आज देखो अकरवरजी महाराज कहीं नहीं लगी कि महाराज कंस केसी बात कर रहे है आप चकरवर्ती समराट महाराज आप में हजार हजार हातियों का बल महाराज आप उच्छोटे से महाराज के क्या तुन ला कर रहे है महाराज हो तो छोटा सा बाला के वो तो लोगों ऐसे ही बात कर रहे है मेरे जो लाला है ना मेरे भाई की जो बैटे है ना वो तो यह जूटी बात है कौन सो महाराज ने डाट दिया किसी बात कर रहा है मेरा आदेश है अक्रूर जाओ और जाकर क्रिष्ट और बल्देव को लेकर आओ अब अक्रूर जी महाराज को आदेश मिल गया राज आदेश है अक्रूर जी महाराज ने वही निमंत्रन पत्र ले लिया निमंत्रन पत्र लेकर देखो अक्रूर जी मत्रा से निकले ना गोकुल लेने के लिए मत्रा और गोकुल की ज़्यादा दूरी नहीं है पासी है लेकिन प्राते सुटे उद्धय होने के समय अकुर जी निकले जब साथ घोड़े का रत तैयार किया गया साथे के रूपने से अकुर बैठे और रखांकते हुए जा रहे अ मेरे बल्देव के साथ क्या करेगा थोड़े आगे जाते विचार रत रोक लेते फिर विचार आता है अकुर जी को आगे जाके फिर रत रोका विचार कर रहे है अकुर जी यह पापी कंस ना जाने मेरे कनेया को मारने का सडियंत्र तो नहीं कर रहा है होना हो मलियुद्व म अक्रूर जीने आज कैसे होंगे आज देखो अक्रूर जीने आज तक अक्रूर जी ने आज तक जितना भी सुना है ना कनया और बल्देव के बारे में वही बातों का चिंतन करते जा रहे उसी बात का चिंतन करते जा हरी की क्या करपा हुई अब प्राते से निकले सुबह से निकले संध्या हो गई अंदेरा हो रहा है जब जाके अक्रूर मत्रा की दूरी ज्यादा देंगे मत्रा से निकले सुबह से शाम हो गई रस्ते में विचार कर रहें कंस बुरा है हो नहीं कि मेरे कनिया के साथ गलत करें और कनिया की छबी मंतर अधें में सजा रहें जब अकुल जी का रत यमुना पार करके जैसी गोकुल पहुचा ना कितना संदर है अकुल जी आज पहली बार जब से गये हैं ना कंस महराज के अनोकरी करने के लिए उसके बाद कनिया का जन्म हो गया और कनिया भी आज साथ वर्स छोड़ के नो वर्स दस वर्स की आयों हो गई ग्यारा वर्स में तो सांतपनी महराज के आसनम में पहुच संतल भी आज निससम हो गया ननूस्य मन गया इतनी लीला हो गई तो भी आस तो बढ़स दर्सन नहीं कर पाए न क्योंकि अख्रूर जी कहाँ सर्विस करते होई नोकरी करते कंस के यहां और जो जो कंस कि यहां ड्यूटी करते हैं कंस महराज ने निर्देश कर कर रखाय कि चुट्टी किसी को नहीं मिलेगी और आज जो नोकरी कर रहे हैं उनसे पूछे तो सही चुट्टी मिलती कैसे चुट्टी के लिए चार महिने पहले अप्लिकेशन लगाओगे चुट्टी को शुक्रता भी मिल जाएगी लेकिन इन टाइम पर कोई काम आ गया तो उस पर और लग जाएगा किनी तुम्हें उपस्तिती रहना है तो कंस के यहां तो निर्देश है आज कनईया इतने बड़े हो गए जब जाकर भी छुट्टी नहीं दी और आज जाकर जाए गए न तो पूछा कि कनईया अर्च अच्छा आप कनईया से मिलने के लिए आपको किमें अक्रूर जी किया जैसे नंद बहुन में पोचे ना अक्रूर जी आज नंद बहुन में बड़ासा आंगने आंगन में चार पाई लगे हुए आंगन में नंद बाबा बेटे हैं नंद बाबा ने जैसे रत को आया देका खड़े हो गए रत को मैं अक्रूर जी को देका मंतर करदें से प्रसंद हो गए कि नहीं लेगे आओ भाई बड़े समय के बाद आये हो अकुरूर जी को अकुरूर जी के पास नंद बाबा गए और जोड़ जोड़ कर गले लगा लिया आज अकुरूर जी वहां से आए ना पूछ कर यहां तो ब्रजबाला ओ और गोपों के मुझ से मातन क्रिश्टन का ही चिंतन क्रिश्टन की ही बाते क्रिश्टन की ही प्रसंचा और क्रूड को मुझा से मिले लेकिन अकूर जी महाराज की मनी मन दुकी हो रहे हैं कि मैं किस मूँ से कहूंगा किस मूँ से कहूंगा नंद बाबा को और यशोदा को और नंद और यशोदा को तो ठीक है कहे दूँगा इन ब्रजबालाओं के सामने कैसे कनिया को लेकर जाओंगा गोपों के साथ सामने किसी कनिया को लेकर जाओंगा बालो गोपालों के साथ बर्जबासियों के सामने किसी कनिया को लेकर जाओंगा अज पता है अकुर जी आये ना उस दिन जिस दिन लेने आये उस दिन भगवान कनिया गोचारन करने कर लिए गए पर गो माता भी आच्चरी नहीं भोजनी नहीं करा घासी नहीं खाई गो नहीं गो माता देखो ऐसे कनिया को खड़ी-खड़ी निहार पी जा रही है बच्ड़े देखो गो माता के इर्द गुर्द घुम रहें लेकिन गो माता का इस्तनपान नहीं कर रहें दूद नहीं पी है अज कनिया जिसी पल्टे गोमाता भी जैसे जैसे कोई भूचाल आने वाला हो पहाड किरने वाला हो आज गोमाता का मन बच्ड़ो का मन रो रहा है आदे को मता समय से उप्रांत ही अज नया में आ जाती है भगवान कनिया भी आते हैं, जैसे आंगन में आए, क्रनिया और वल्देव भाई आए, आकर देशिक आंगन में, अक्रूर जी और नंद बाबा को देखा ना, कनिया ने जाकर प्रणाम किया, नंद बाबा को प्रणाम किया, अक्रूर जी को प्रणाम किया, अब कनिया तो पहचानते नहीं, जग यही कहना है क्या अरे यह बल्राम अरे को जैसे कृष्टो और बल्देव को अकुरूब जी ने देखा खड़े हो गए और दोनों भाई को अपने चाती से लगा लिया अकुरूब जी कहने लगे वहा नंद बाबा कितने संदर लाला हैं अरे मुझे तो लगता है कि इनको देखने कहने नियुकाा नके सबहुत है इन्हें हम्से महाराज की यहां ड्यूटी करतें नोकरीम है हम भी मतुरार चलेंगे हमने माहाराज है महाराज के हम भी चलेंगे अक्रूर जी तो जानते हैं कि लेने के लिए आये अक्रूर जी कहने लिए हाँ हमारे साथ चलना इतने में नंद बाबा कहने लिए वह कनवा कोई बात ने जाओ अपने कक्षे में विश्राम करो अज क्रिश्ण और बल्देव देखो अपने कक्षे में चले गए अक्रूर जी बैटे नंदरानी को कहा नंदरानी में स्वागत किया नंदरानी देखो आज अक्रूर जी के लिए आज अपने गरतिती आये हैं अक्रूर जी के लिए अपने हाथ से नंदरानी भोजन बनाती है भोजन तयार किया जब भोजन तयार हुआ आज उसी भोजन की थाल पर उसी गई अकुर जी बार बार वही जो पत्र आया वही पत्र निकालते है हाथ तक लेकर आते हैं वो हाथ में लेकर पुना पापुना जेब में रख लेते हैं अकुर जी की हमत नहीं हो रही है क्योगि नंद और यसोदा का जो प्रेम देखा, बाल गोपाल को अक्रोर जी को, नंद बाबा को भोजन पावाया, भोजन कर लिया, नंदरानी ने भोजन पाया भोजन पाने के बाद आज देखो कनईया अपने कक्ष में चले गए कनईया अपने कक्ष में बेटकर बड़े दुखी हो रहा है कनईया का मंतर रदे रो रहा है बल्दे वह यह कनईया को देखकर फूट-फूट कर मन महीं मन वह भी दुखी हो रह के लिए निज्राजी बड़ी प्संदना हरी जिसroots, अपना नित्यक कर्म करके देखो आज अक्रूट जी की और नंद बाबा के ओर लेकर आरे लेकर देखो उस पास बेड़ जो अक्रूट जी और नंद बाबा बात कर रहे अक्रूट कहने लगे कि नंद बाबा कुशल है सब कुशल है अक्रूर जी से नंद बाबा पूछने लगे नंद बाबा कहने लगे क्यों अक्रूर जी आज इतने समय बाद आये हैं सब कुशल कहा कुशल कि विशेश प्रियोजन तो हुआ होगा कुछ अक्रूर जी की हिम्मत नहीं में धनुश्य य्ज्य रखाया दुश्य य्ज्य में मल्य युद्ध रखाये कि हां किसी के मुझे सुना था पर मुझे क्या करना मेले दुश्य ये से हमें कोई लेना देना नहीं पर महाराज अगर निमंत्रन देंगे तो उपस्तिती दर्जे करवाने के लिए जरूर आना पड़ेगा सो आऊंगा अकुर्जी कहने लगे कि निमंत्रन लेकर यह आया हूं और महाराज ने आपको आप से परिवार को भुलाया है कि अच्छा-च्छा कोई बात नहीं हम पधा आजरूर आएंगे फिर भी अकुर्जी हिम्मत नहीं जुटा पाए कि यह कहें कि मैं नंद बाबा आपकी दोनों बालकों को दोनों फुत्रों को लेने आया हूं लेकर उनसे मल्युद्द करना चाहते और महाराज कंज उनको चान नंद राणी केहने लगी कि बाबा और कुछ काम है इतने में तुरूंत अकुरूर जी कैए भावी मां बैट थोड़ी बात करनी है अकुरूर जी कहने लगी कि यह नंद बाबा और मेले में विशेश आपको निमंतरन देने के लिए विशेश मुझे भेजा गया है और उसी में क्रिष्ण और बल्देव को भी भुलाया है नंदरानी ने जैसे ही सुना नंदरानी कहने लगे कि क्रिष्ण बल्देव को क्या काम है मेले में हमारा क्रिष्ण बल्देव नहीं आएंगे अरे अक्रूर काका वो कारण यह है कि हमारा लाला तोड़ा चंचल है और को सेता न तो मेरे लाला को नहीं बेजूंगी जिसे कणिया के बारे में माता यशोदा ने कहा अक्रूर काका आज देखो शान्त हो गए यही बात मेरे कनया ने सोन नी कनया दोड़कते और नीचे आए कहने लेगे मत्रों में मेला लग रहा है और बड़ा अनन्द आएगा मेले में बड़े जूले आएंगे कनिया जीत कर बेटते कनिया कहने लेगे का का हमें चलूँगा हम भी चलेंगे हम भी चलेंगे माता यशुना ने धुरांग से डाट दिया और कनिया से केने लिए जाओ अपने का अक्छु में जाओ कहा मेला वेला कुछ नहीं कहा नहीं जाना कनिया कोई मेला वेला नहीं देखना ठी कनिया तुझे एक पल के लिए कि घंरन करें चेरा पास में इस तारण करें लगें कि ये नंदरानी ये आप कंपकें को करने क्पूस मे कि आ महाराइअ नबन श्रस्टों से देलिगें क्रिछ्ण रफपल दोको बुला आए और खुंद लेनेे के लिए आया हुँ क्रिश्ण और बल्देव को क्यों लेने के लिए हो क्या कारण अक्रूर जी कहने लगी कि क्रिश्ण और बल्देव को इसलिए लेने के लिए कि कंस महाराज क्रिश्ण और बल्देव को प्राक्रम देखना चाहते हैं इनका मल्युद्द देखना चाहते हैं और मल्युद्द के कारणी तो मैं लेने के लिए यहां आया हूँ अकुरू नंदरानी ने जैसे ही सुना नंदरानी देखो आज अकुरू जी को कहने लगी है अकुरू जी कैसी बात कर रहे हो मेरा लाला तो छोटा सा किसे मलिद्द करेगा छोटा सा लाला को मलिद्द करने के लिए मेरा लाला को मैं लिद्ध नहीं करें कहें दो आपके महाराज कंस को जाकर कि मैं मेरे लाला को नहीं बेजूगी अकुरूर जी को साफ साफ मना कर दिया डाटते हुए इतनी सो बाते सुना दी अकुरूर जी ने मुख नीचा कर दिया कहने लगे अकुरूर जी कि नंदरानी महाराज की आग और महाराज के आग्या नहीं मानी जाएगी तो राज दोश का पाप लगे गया और महाराज नाराज हो जाएगी तो महाराज हो सकता आपके उपर आक्रमन कर दे नंद बाबा को समझा है नंद बाबा समझ गए नंद रानी ने साफ साफ मना कर दिया कि चाहे राज दोश का पा नंदरानी कहने लगी कि उनका क्या अधिकार है मेरे पुत्रों पर कि उनका आदेश चलेगा वह राज्य उनका है यह संपत्ति वो ले सकते हैं लेकिन मेरे पुत्र पे गुंदी का कोई अधिकार नहीं, पुत्र मेरे हैं, और मेरे पुत्र ही मेरा सब कुछ ही, महाराज अब सर्वत्र ले जा, हम मुझे चाहे मित्यु के घाट तार दो, सुली पे चड़ा दो, लेकिन मेरे पुत्र को मैं एक पल के लिए भी दूर नहीं ह मेरा बीड़ाया है लाला मेरा बेटा मेरा पुत्र मेरा कुछ भर अवाश में जैसे अक्रूर काका को कहा अक्रूर काका दे को कहने लगी कि नंदरानी जरा ये तो बताओ क्या आपने नो मैने इस कृष्ण को पेट में रखा गर्व में रखा ते नहीं क्या तिने जनम दिया क्या तुझे विस्तर से मिलाना यह वसु देव और देव तुझ में पर क्या दिद्ति आज हरी कि क्या क्रपा होती माता यसुदा पुटने लग फूट पूट करोने लग स्कूरता नहींवर है यह कूर काका नहीं है यह तो कूर है यह तो मैं सबसे चिनने के लिए आए है माताय शुदा की बात को सुनकर माताय शुदा को खाक में भरकर कनिया कहने लगते हैं कि मैया मैं तेरा लाला हु रोती को है अकूर काका कहने लगे कनिया तेरी मैया से जरा ये तो पूछ कि तुझे जनम दिया क्या अरे वसुदेव जी आये वसुदेव जी आकर तेरे पास छोड़ कर चले गए और उसी बेटे को तेने अपना मान लिया ये तो देव की और वसुदेव का आठवा बेटा है हजारों वर्सों से पड़े हुए है तेरी ही प्रतिक्षा कर रहे है कि उनका पुत्रा आएगा और बंदों से मुक्त करेगा और महाराज कंस ने वही मल्यूत इसलिए रखा है मेले का है जने इसलिए किया है कि तुझे बुलाया जाए और तुझे मित्यू के घाट उतार दिया जाए लाला मैं भी नहीं चाहता हूँ कि तुझे लेकर जाओ पर करू तो करू क्या मुझे राज़ा की आग्या का आग्या मान कर मुझे आना पड़ा माता यशोदा गा क्योर कनिया जातर कनिया कहने लगते मैं यह मुझे सही बताईए क्या मेरे मा और बाबा करा ग्रह में है माता यशोदा जैसे कनिया के मुख से ये बात सुनी माता यशोदा धडान से जमीन पर गिर पड़ी बेहोस हो गई कनिया ने मा का ऐसा वस्तल प्रेम देखा कनिया देखो आज माता यशोदा को उठाकर अपने कक्ष में ले गए कक्ष में लेकर देखो माता यशोदा थोड़ी देर के बाद सावदा नुई माता यशोदा रोती हुए कहने लगी कनिया केसी बात कर रहा है तू कि मेरे तेरे माबाप हो नहीं में तेरी माबाप हूं हरी के क्या करपा होती है मेरे को विंद की क्या करपा होती है आज माता यशोधा आज माता यशोधा देखो आज वही बार बार कनिया पूस्टा है माता यशोधा तक मैया मुझे ये बताई कि मेरे माबाप कोन है किसने मुझे जनम दिया माता यशोदा के पास एक भी सब्द नहीं मिलते हैं माता यशोदा से जब कनिया ने पूचा कि क्या मैया मुझे आपसे विस्तर से प्राप्त हुआ उस समय हरी कि क्या क्रफा हुई आज देखो माता यशोदा रोती हुई कनिया से कहने लगती है कनिया चाहे तुमुझे विस्तर से प्राप्त हुआ लेकिन तुम मेरा लाला है मेरा सर्वत रहे रहे चाहे जन्म तुझे किसी ने भी दिया पर तुम मेरा प्राणों से प्यारा है अज माता ये सुधा कनिया को खाक में भर लेती है और कनिया को खाक में भर के रोने लगे जाती है माता ये सुधा देखो कनिया मैया के चरण में पड़ जाते हैं और माता ये सुधा से कहने लगते हैं कि मैया जिस माता ने मुझे चाय जन्म नहीं दिया लेकिन मुझे आप ये सरवत्र प्यारी हो आप किसी बात कर रहें कि आप मेरी महिया नहीं हो या हो मैं सरवत्र दुनिया कुछ भी कहें लेकिन महिया आप मेरी हो आज हरी की क्या करपा होती है माता ये शोदा देखो कनिया को खाक में भर के फूट फूट के रोने लग जाती माता येशोदा इतनी रोती है इतनी रोती है कि आखे पुरे रक्त वर्ण हो जाती है आखों से आसों की धारा बह रही है कनिया भी रो रो के अपना भूरा हाल कर लेते माता येशोदा को कोई ठिकाना नहीं पड़ता है हरी की क्या क्रपा होती माईया येशोदा से कनिया कहिने लगे कि माईया मैं मुझे मेरे माता पिता को बंदन से मुक्त करने के लिए जाने कि आग्या दीजिए जिसी जाने की आग्या की बात की ना माता ये शुदा धरांग से जमीन पर गिर पड़ी और कहिने लगी कनिया से कनिया तो अभी चला जाएगा क्या कनिया कहिने लगी कि मैया अभी तो नहीं जाओंगा लेकिन मुझे मेरे जन्म देने वाले माता पिता है उनको मुझे बंदनों से मुक्त करना है मुझे उनको बंदनों से मुक्त करने के लिए जाना तो पड़ेगा माता ये शुदा कनया से वही प्रश्ट कर बेड़ दी क्योरे कनया तुझ जन्म देने वाले माता पिता मिल गए तो क्या तुम मुझे जाकर भूल जाएगा रे माता के मुझसे जैसे ही ये बात सूनी माता ये शुदा के, पास कनया गय preview चांती से लगा लिया और कदिया कहने लगे कि माता क्या बूलूँगा क्या आपकी गोद बूल जाओंगा क्या आपका इस्तना पान बूल जाओंगा क्या आपका लाड बूल जाओंगा क्या आपके हाथों से पाया हुआ माकर बूल जाओंगा आज कनिया रो रो के बुरा हाल कर लेते हैं कनिया से मैया कहने लगी कि कनिया तेरे जन्म देने वाले माता पिता मिल गए तो तू वहाँ जाकर तू मुझे तो भूली जाएगा कनिया फिर कहने लगे कि मैया मैं आपको कभी नहीं भूलूंगा आज देखो कनिया माता पल पल बेओस होती है और पल पल साउधान होती है माता रो रो के बुरा हाल कर लेती है मैया से कनिया कहने लगे मैया मुझे जाने के आग्या दीजिए आज कनिया से माईया कहने लगी करी या जा तु तिरे जन्म देने वाले माता पिटा को बंदन से मुक्त कर दे चला जा लेकिन तु जाएगा तो मैं किसके सहारे जियूंगी इतना ही के कर माईया फिर बेहोस हो जाती है आज मैया देखो थोड़ी देर के बाद सावधान हुई आज मैया देखो प्राते आज कनिया और मैया पुरी रात नहीं सो एक मैया प्राते उठी उठी उठकर देखो कनिया के सुन्दर यमना से जल लेकर आई और कनिया को इस्तनान करवाया नया पितांबर लाकर कनिया को आज पितांबर पेहनाने लगी जब कनिया को पितांबर पेहनाने लगी न उस समय कनिया कहिने लगे मैया आज तो आप मुझे पितांबर पेहना रहे हो माज आने के बाद मैं नित पितांबर तो पेहनूगा पर मुझे पेहनाने वाली मा कोन होगी मा कोन होगी आज कनिया ने पितांबर पेहना पितांबर पेहन कर वही कनिया देखो आज आज मैया के समीब गयर मैया के समीब जाकर कहने लगी कि मैया मेरा जुड़ा बना दो आज मैया देखो किनिया क्या जुड़ा बना मता यशोधा आज देखो बार बार कनिया की खांग में भर जाती है और कनिया की खांग में ब्रकर केनी लगती है कि हिए केशवे क्रिष्ट तुम मुझे यहां से जाएगा छोड़ करते कि मुझे भूल जाएगा अकर तुम जाएगा तेरे मिदा मैं कैसे जिऊँगी आज माता येशोदा देखो कनिया को सुंदर पितांबर लेकर आती है सुंदर पितांबर पिना देती है कनिया देखो पितांबर पेन कर माता येशोदा के पास जाते है और माता येशोदा के कहने लेखते है कि मैया मेरे जुड़ा बना दीजिए माता येशोना देखो प्रेम से श्रद्दा और भाव से कदेया का जुड़ा बनाती है जुड़ा बनाया मेरा साम सुंदर का जब जुड़ा बना दिया वही गजरा रखाता है कदेया के माते पर वही जुड़े में गजरा बान दिया अज माता येशोना कदिया को टगर टगर देख रही एक लट से देख रही एक बाता ये शुदा सोच रही है कि कि कुछी समय के बाद मुझे से छोड़ कर चला जाएगा मैं किसको देखूंगी आके किस काम की जा मैं ये आके जो मेरे कदिया को ना देखे विए आज कदिया कहें लगे कि मैया आपने मेरे जोड़ा बना दिया और गज्रा तक पहना दिया लेकिन मैया क्या गज्रे पर आद मोर पंकद कहीं कोई काम का नहीं तेरे मोड़ पंके आगे तेरे हाथ के मोर पंके आगे वो कोई मोर पंग पहना देती है मला अगरे चंदन का लेप कर देती है अच्छा सा काजल लगा देती है हाथ में बासुरी दे देती चरड़ों में जूता पहना देती कनिया प्रिणाम करके कहने लगते हैं कि मैया में जाओ मैया कहने लगते हैं अब कहा जा रहा है एक बर रूतं जहिक दो का ने सामने से टो अगर मुका चला गया तो मैं कैसे रहूंगी कहां आज जाती है और जाकर देखो आज बात बनाती है कनिया के पास आती है और बात का अपने हाथों से भोग लगाती है जब ग्रास बरबर के माता यसोदा बात का भोग लगा रही है ना कनिया बात पाते जा रहे हैं कनिया के आखों से आसु नहीं रुक रही है क्योंकि मा दुनिया का हर दुख सेन कर लेती है बेटे का दुख कभी सेन नहीं होता है, बेटे का दुख सेन नहीं होता है, अगर पती बिमार पड़ा रहेगा तो माता एक पल के लिए भूल जाएगी, लेकिन अगर बेटे को थोड़ा कुछ हो जाए तो माता पूड़ पूड़ को रो उड़ती है, मा महिनों तक बिस्तर में पड़ी रहेगी, लेकिन वही मा अपने बेटे को कहीए, कि बेटा इलाज के दर बेटा उटा कि ये जवाब दे देगा कि मैया अभी नहीं बनता है, मुझसे सामको जाऊंगा, लेकिन बेटा एक पल के लिए अगर बिमार पड़ जावे एक गंटे के लिए उसे जुआर आ जाए बुखार आ जाए तो महिया तुरंज आईगी और कहीगी कि बाद में सारे काम करना पहले डोक्टर के पाथ चल मेरे साथ में तेरा इलाज कराती हूँ मा ऐसी होती है आज देखो वही माता यसोदा अपने हाथ से भोग लगाती है कनिया भोग पाते हैं रोते जाते हैं कनिया से महिया यसोदा कहने लगी कि महिया मैं जा रहा हूँ महिया कहने लगी तुझ जा तो रहा है पर वापिस कब आए गारे कनिया कहने लगी कि महिया मैं जल्दी आ आज कनिया देखो मैया से आगया लेकर मैया का हाथ पकड़ के द्वार पे आते हैं यही बाच पुरे ब्रजमंडल में फेल गई आज ब्रजमंडल की सारी गोपिया गोप गोप बचड़े सभी के आँखों में आसु है जड़ चीज से पानी बरस रहे है चेतन ची दिस्तर हो गई पत्तर भी रो रहे है गोमाता भी रो रहे है और सभी ब्रजमंडल आए गोपिया सभी वही दर्वाजे पे कड़ी हो गए और खनिया से के रही कि कहा जा रहे हो कहा जा रहे हो ना जा बुरे समर्या केसे जीओगी में का जा बुरे समर्या केसे जीओगी में का जा बुरे करिया केसे जीओगी में ना जा बुरे करिया केसे जीओगी में केसे जीओगी में केसे जीओगी में केसे जीओगी में ना जा बुरे करिया केसे जीओगी में ना जा बुरे करिया केसे जीओगी में के जा हुआ के जा बुरे के जा दुरे चिन्या जा बुरे हाम, एम दुरे ना जाए का लुरे गोपिया देखो भगवान से कह रही है ये गोपुल सारी गल्या, मेरे काम की नहीं ये गोपुल सारी गल्या, मेरे काम की नहीं ये गो कुल सारी गलियां मेरे काम की नहीं ये गो कुल सारी गलियां मेरे काम की नहीं ओ ना जा मुरे मुराली कैसे जियों कि में ना जा मुरे मुराली कैसे जियों कि में ये गो कुल सारी गलियां मेरे काम की नहीं ये गो कुल सारी गलियां मेरे काम की नहीं ये गो कुल सारी गलियां मेरे काम की नहीं ये गल्वे सारी गाये मेरे काम की नहीं ओ ना जा मुरे मुराली कैसे जियों कि में ना जा मुझे वियां ये केसे जियों कि में गल्वे सारी जा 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 आ जा ये गलाए इसके बाद गोपियों ने कितनी बड़ी बात कह दी भगवान को जो कल-कल करती हुए यमना बह रही है उसका भी वास्ता दे दिया है यह यमना तारी मटकी मेरे का आदगी नहीं यह यमना सारी मटकी मेरे काम की नहीं आपको लगता है वह यमना कोई काम की यह कनिया के बिना यह कोई काम की उसकनिया के यमना भी अदूरी है बड़की भी अदूरी है गोवे भी अदूरी है और गौाले भी अदूरी है ये हैं यमना सारी मट की मेरे काम की नई ये हैं यमना दादे इकामट का मेरे काम की नई ओ ना जाने गुबाला के इसे जियोंगे भी ना जाने गुबाला के इसे जियोंगे भी अब गोपिया ने क्या कहा वही गोपिया कह रही है भगवान से ये भगवान, ये केशव, यमना, गो और ये गोकल हमारे कोई काम का नहीं तो इस गोकल में जो रोज रोज नित नित ताजा बनता है माखन उसका क्या करेंगे हम क्या कर इस माखन को ये हैं मिश्चरी सार माखने मेरे काम के नहीं ये पिश्री सारा माखर मेरे काम क्या नहीं का जा मुरे कनिया कैसे जियोंगे में ना जा मुरे कनिया कैसे जियोंगे में केसे जियोंगे में केसे जियोंगे में गोपियों ने हचारों बार उलहना दिया लेकिन भगवान वही देखते हुए फुट फुट कर रोने लग जाते आज गोपिया ने कनिया के पास के कनिया से कहने लगी कि हे केशों हे मुकुंद सच्चतानंद हे गोपाल हमें छोड़ कर मत जाओ कनिया ने गोपियों को दुआई दी माता पिता की अज गोपिया कहने लगी कनिया तो चला जाएगा जात जाना तो चला जा लेकिन तेरे जाने के बाद हम किसके सहारे जिएंगे हम कैसे रहेंगे हमरा जीवत कैसे निकलेगा और कनिया तो चला जाएगा न तो इस सरीर में जो आत्मा है इसको भी तुश साथ लेकर जा तेरे बिना यह प्राड अधूरे है इस तरी रदूरा है हम अधूरे हैं शाम आज कनिया ने गोपियों से प्रातना की, गोपियों सिदी को आज गोपियों निरास्ता दे दिया, आज कनिया देखो रदके समीप गए, आको उजी रद लेकर खड़े, बल्दे वह यह रद में सवाड हो चुके है, बेट चुके है, कनिया रद के उपर जैसे ही त्मेर धने लगे आज एक गोपी आई जाकर चड़नों में गिर पड़ी और कहने लगी कनिया से कनिया तो में चोड़कर मज्जा तेरे भी नाम नहीं जी पाएंगे कनिया दे उसी गोपी को उटाया गोपी को समझाया इतने में कनिया को याद आगे वर्षभान जी की लाड़ी माता राधा रानी पुरे ब्रजमंडल है ब्रजमंडल के पर तेक गोप गोपी गुजर गुजर गुवाले माता यश्वदा नंद सब हैं लेकिन बस वर्षभान कि लाड़ी माता राधा रानी नहीं है माता राधा रानी आज यमना ठट प्रतिक्षा कर रहे हैं कनिया जैसे ही राधा रानी की याद आई राधा रानी के बारे में पूचा गोपी ने बताए यमना ठट प्रतिक्षा कर रहे हैं भगवान कनिया जाते हैं राधा रानी दे रादा सुनना तो कि अरे शामा सुनना रादा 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 रादे का MENA पुठड कर रो रहाkey लेकिन आखोसे एक मुन्सों नहीं निकल रहे रादा राधा रानी क Hijya धिर का कि राधा में जाओ इतने में राधा रानी ने देखो पलड़ कर जवाब दिया और कहने लगी राधा रानी की आपको जाना है तो आप जाओ लेकिन आपके जाने के बाद मैं कैसे रहूंगी मैं कैसे रहूंगी आपकी याद आईगी तो मैं क्या करूंगी इसाव संदर आप जाईए लेकिन आपकी याद आईगी तो मैं क्या करूंगा आज राता रा का राधा रापन कर राध के आख को को सुनके राधा रानी के आख्ओं को में तो आसु सुनई्य, मेरी वुर्ष्रभाण जी की आख्माइनके अजिए पुट पुट करो रोने लगे जाते हैं रोते हुए के नहें लगते हैं कि राधा मुझे reading का किमाता पिता वधा और राग्राम है उन्हें बंदनों से मुक्त करना है उन्हें करना है और उस पापी जुश्ट कंस को उसके आतंक से उसके पाप से इस जरा धाम को मुक्त कराना है रादा रानी कह दे लगी कि भगवन आपजाएं लेकिन पर किया आगी कि तो क्या कर router travelled कि उस उसी समय इसी बासुरी के आवास सुनके तेरे सम्मुक आ जाओंगा इस संतों का मानना है भागवत में नहीं लिखा हुआ है पर संतों का मानना है कि वही यमुना टटपर जब रादारानी से मिलने के लिए सामसंदर गए तो भगवान ने रादा रानी से मही गंदर वविवा किया था सूर्य और यमना की शाक्षी में हरी की क्या करपावी भगवान आते हैं आज रत पे सवार हो कर देखो आज गोकुल से मत्राकी और बढ़ जाते गोपिया रस्ते में लोट जाती है रस्ते पे सो जाती है आज कनिया जैसे तेसे समझा कर रस्ता लेते आगे बढ़ते आज ब्रेजमेंडल में तो दुख के बादल शाये हुए सभी लोग रो रहे पर रत पर जो कनिया को लेकर जा रहे है अक्रूर जी भी पुट पुट के रो रहे है कि मैं कितना बड़ा पापी हूँ कि मा को बेटे से अलग कर दिया गौल को अपने मित्र से अलग कर दिया घुपी को अपने प्रितन से अलग कर दिया घुपाल को दाये को अपने गौले से अलग कर दिया आज देखो आज वही अक्रूर जी ने विचारा आया रत में भी होते दुसरी में फीर होते तिसरी में चतर बुजरूप में भगवान थाकुर जी आज दर्सन दे देते हैं अकुर जी समझ जाते हैं कि यह कोई साधरन बाला कनईत शाक्षात हरी है यही ब्रजमंडल में बात पहल गई कि कनिया के साथ शडियंत्र कर रहे हैं कंस आज उसे शडियंत्र को देख कर बालज गोपाल, ब्रजवाशी और सीधर रास्ते ही दोड़े चले गये, कनिया से पेले मत्रा बाल गोपाले पहुझ गई ब्रच्वासी गोप चले गए, गूजर चले गए, बाल गोपाल चले गए, इननाते बाबा चले गए इधर देखो, भगवान कृष्ण की आज स्वागत में, पूरा ही हमारा मत्रुआ, खड़े हाथ में, पुष्पले कर भगवान का स्वागत कर स्वागतम कृष्णा स्वागतम कृष्णा स्वागतम कृष्णा स्वागतम कृष्णा स्वागतम कृष्णा स्वागतम कृष्णा देखिये भगवान का सरने स्वागत किया भगवान का सरने स्वागत किया भगवान मंद बाबा उपनंदा नोई भाईयों को देखा कनेया ने बाल गोपाल को देखा कनेया तो भूली गई कि वरंदावन एकी मत्रा है गोपुले की मत्रा है आज कनेया वही रहते रात्री श्राम करते प्राते उड़ते नंद बाबा से कहने लें कि बाबा मेला देखने जाए मेला देखने की बात आई बाबा नंद ने मना कर दिये कि मेला देखने नहीं जा सकते कि क्यों कि ये चंचले ना जाने क्या क्या शाता है सेतानी करेगा और महाराज कंस के सेनिक पलपल खड़े हैं महाराज कंस के सेनिक पलपल खड़े कहां ना जाने कोई महाराज कंस के सेनिक इसको ले जा इतने बल्दे भईया ने इसारा कर दिया कि बाबा में जा रहा हूं साथ में आज भगवान देखो दुसरे रोच पीतांबर पेन रखाए मोर पंक लगा हुआ है आज पेरों में जूते हैं कटिला सत्व बदन है गुगरालू बाल है बाल गोपाल बल्दे भईया के साथ मेला कर देखने के लिए आगे बढ़ते हैं जो से आगे बढ़े यमना तता आया यमना ततब्पर जैसे आते हैं ना महीं दोभी एक पड़ा दोरा मंसुगा कहने लगा की तेरे पास नहीं कपड़े हैं हमें भी कपड़े दिला दे हमें भी निलाद कनया गये दोबी बाबा के पास और दोबी बाबा को कपड़े मांगे दोबी बाबा ने मना कर दिया रामा उतार का वही धोगी जिसने माताजानकी को कलंक लगाया था आगे बड़े मेरे कनिया सुधामा नाम का माली खड़ा है उसी माला ने भगवान को और पित की सुधा नाम के माली ने तो भगवान ने उसी माला को सुधार करके सुधामा को नाम के माली को धेरो आशिरवाद दिया एक दर्जी बाबा खड़े हैं भगवान को पितंबर अर्पित किया मित्रों के वस्रड सही कर दिये दर्जी बाबा को भी ढहरो आशिरवाद दे दिया दर्जी बाबा कौन जिसने रामा उतार में राम जी के लिए मेरे शीर राम के लिए पितंबर बनाया था राच्छ पिशेक के लिए लेकिन के गई के दुवारा भगवान राम कहा चले गए ते वन में उसी दुख के कारण मित्तिव को प्रात्त हो गये हरी के क्या क्रपा हुई तो उसी दर्जी का भी उद्धारे कर दिया भगवान आगे पोची तो ये बनिये जो सवकार बनिये होते न इन्होंने बड़ा स्वागत किया भगवान का क्यों किया पताए उसके पीछे कारण था कि महराज कंसल ने क्या लगा दिया था टेक्स जादा टेक्स से लगा दिया तो ये बनियों ने सोचा कि अभी पता के रखो अभी अपने पक्ष में कर लो बविष्य के होने वाले तो हमारे भगवान सिखिष्ण यहां के राजा है तो इसलिए बनियों ने बड़ा स्वागत किया तो बनियों के घर जब बनियों का स्वागत देगा तो बनियों के घर में माता लक्ष्मी प्रगडियों चरुने चिंते छोड़ दिया बोलिये माता लक्ष्मी की बन्यों का स्वागत स्युकार किया भगवान ने भगवान आगे बढ़े तो हम जैसे ब्रह्मनों के मोले में पोछे कहां पोछे कहां पोछे हम जैसे ब्रह्मन कैसे लोभी ब्रह्मन है ना लोभी ब्रह्मनों के गलियों में पोछे आप नहीं का लोब नएं धन कमाने का लोग नए किश्म के नाम किमाने के लिए ये इस निक का लोब है तो माता लक्षमी नाराज होगी, माता लक्षमी ने विचार के एक ब्रामन होकर बेद वेदान जानने वाले होकर तुमने भगवान को पैचाना नहीं, जा तुमारे घर में नहीं आती है अगर तुमने घर नहीं जाएगा तो मेरे खाने पीने के लाले पर जाएंगे अगारी कुसको दिया भगवान के सब क्या मंदिर है पेले तो एसी दसा होती थी कि 8-8 दिन में नहाते ही थे, आज भी दियात में जाकर देखो जरा, आज भी देखो दो-तीन दिन में हमारी बुजर्ग माता है नहाती है कि रोद नहाना पड़ी जी, रोद नहाएंगे तो दुबले पढ़ जाएंगे, है ना, वाकि दुबले किसके सामसंदर के और सामसंदर के जो ठेकेदार बन जाते हो तो ठेका लेते केसा हरी भक्ति गाने का, हरी भक्ति का प्रचार करने का, तो माता लक्ष्मी ने सुराप दिया, भगवान ने सारा कहा कि लक्ष्मी ऐसे नहीं चलेगा, तो माता लक्ष्मी ने तुरंट बापी लुनतारा इससे सभ़ार करू कि इसीअ क्या करू कि कि घर्म के मात्यम से मेरीख करे जने इस्मी की सेवा करें उसके ह disciples मैं भष मीन के आगे बड़े जैसे आगे बड़े तो यहीं चपाद community को मदीरा पिलाए। जुछ और बल्देव जिस नास्ते से आरे हाथी पोचे आज कुछना और मल्देव ने यहां यूद्ध की यहां यूद्ध किया यूद्ध किया और घुमा कर यहां पठका कर वियुदं कर दो जिससी दसां देखी जैसे दसा देखी हाती मारनेवाली सब समझ गए कि इसका स्वागत करनेना चाहिए यही स्वागत का पात्र है यही कंस को मीरने वाला आज आगे पोचे हाती मार के वही सिव धनुस रखाए हैं जज़िची महाराज के अस्तित से बना हुआ उसी धनुस के पास पोचे और भगवान कनिया जैसी दुआर पे पोचे दुन दुआर पालों को एके के मुखा मारा किष्ट और बल्देव दुन दुआर पालों का उद यह हुई एसे आज देखो एसी आवाज लिखनी प्रत्री आकाश एक होने लग गया और वही कंस को सुचना मिली कि धनुस तोट गया आज कंस घबरा के लाल हो गया धनुस तोड के भगवान आगे पोचे अज मल भूमी में देखो भाराज कंस का सात मंजील आसन लगा से एलंस कर दोरोन सब्सक्राइब करने लगते वाज अनेक संतंगे यह को पृत रहे हैं गौपियों और दिख रहे हैं और कंज महाराज को भगवान काल दीकशन मुष्टीग से भगवान कि फ्यूर बल्षन वंजिले फाल इसा अतोनन पर फालते और भगवान जैसे गए मेर एक अवह सामने वे सामने और भागने लगाज किना यह न फयारती। मोड़ा मस्तक से वही मस्तक से वही उनका मुखुट नीचे गिरा भगवान हरीन चोटी पकड़ ली मामा की जा पकड़ी चोटी पकड़ी और कहा कि मामा आप बोलो मेरी मैया की भी आपने चोटी पकड़ी थी अब बोलो याद करो वो दिन याद करो वो दिन की मेरी मैया ने आपसे बार बार कहा कि मुझे छोड़ दो मुझे छोड़ दो मेरी मैया को नहीं चोड़ा मेरे अंदे भाईयों को तो मारा या तक कि मेरी मैया और बाबा को आपने काल खोटरी में रखा कनिया से महराज कंस केन हैं भगवान नहीं चोड़ते भगवान के में अब बोलो मामा आद देखो वही चोटी पकड़ के जो घुमाने लगे जो घुमाने लगे और साथ आठ दस पंद्रा बीज एक सो आठ चक्कल लगा जो तरहां किसा जमिन पर गिराया कंस का मस्तक पूड़ गया कंस का उतार कर द गोवेंदे बोलो हरी गोपाले भूलू उरारारा मने हरी गोवेंदे बोलो हरी गोपाले भूलो शामा की जे बोलो हरी गोवेंदे बोलो Krishna, Krishna, Hare Krishna Krishna, Hare, Hare Krishna, Hare, Hare, Hare Krishna, Hare, Hare Krishna, Hare, Hare Krishna, Hare, Hare, Hare तेरे बारे में बहुत पूछ रहा था आज माता ये शोदा फुट फुट करोने लगे जाती आज गोपियों के जुंड बनाऊवा गोकुल के गोकुल में मत्रा के रास्ते एक मत्रा से एक गोप आया गोप से पूछने लगी कनिया कब आएगा आज गोपियों कोई गोप कहीं लगया कनिया को तो उनके मता पिता मिल गए उतना अजजी में रहते गोपिया फुट भुट कर रहने लग गए आज गोपिया देखो आज कनिया को बुलाने के लिए कि सुनी है गोकुल नगरिया आजा आजा समरिया आजा समरिया आजा समरिया मैं आजा समरिया सुनी है गोकुल नगरिया आजा समरिया सुनी है गोकुल नगरिया आजा समरिया सुनी है गोकुल नगरिया आजा समरिया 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 बरसाने से रज के बुलाएं एक आलबाल सबर मिलकर गाएं जगियाओ देखे डगरियाँ अब तो आजा सवरिया जगियाँ देखे डगरियाँ आजा आजा सवरियाँ वोले साम जिन्मेट सरकाय रिखी बुल श्याओ में प्यारे की आए हो एसी प्रीत लगी मन हो हने एसी प्रीत लगी मन हो हने तेरे बिना तकी हो गई जो गने तेरे बिताबल हो गई जो गने धूंडे ही सारी नगरियाँ अब तो आजा सवरियाँ तो आजा सवरियाँ तो आजा सवरियाँ अब आजा सवरियाँ बोली शाम सुंदर सरकार की जे हो आज सभी ब्रज में इंतिजार कर रहे हैं भगवान कनेया देखो आज ब्रज मंडल से मत्रा भी राजमान है हरी की क्या क्रपा हुई समय व्यतित हुआ समय बीतता गया बीतता गया बीतता गया बीतता गया भगवान कनेया के पास आये उद्धोजी बड़ी ज्यान की बात करने लगे भगवान करने या टारी पे बेट कर देखो आज प्रतिक्षा देख रहे हैं गोकुल की और गोकुल की गनिया को बड़ी याद आ रही है उद्धोजी बड़ी-बड़ी बात करने लगे कि तो भगवान होकर कृष् उद्धव जी को देखो एक सुन्दर पितामबर दिया गया और वोई सुन्दर पितामबर पहना कर रत में सवार होकर देखो उद्धव जी को आज गोकुल भेजा गया उद्धव जी देखो ज्यान देने के लिए गये थे कि मैं तीन दिन में ज्यान देकर लोटकर आ इनकी जगे वो तीन महीने तक उद्धव जी ने गोपियों से किंश्ट क्था का श्रमन किया करिश्ट हमारी कृष्णने ऐसा क्रिश्ट ने वेसा क्या तीन महीने के बालो नोड़ कर उद्धव जी निर्दई के ऐसा निर्दई है तू एक बार मार दे तो ठीक है उन गोपिया तो नित नित तेरे लिए मर रहे कर नहीं है जा चला जा और जाकर मिलकर आजा हरी कि क्या क्रपा होती है आज संतपनी महराज के आश्रम में कृष्ण बल्दयों पढ़ने के लिए जाते हैं महीं ग पनी महराज गुरु माता को गुरु दक्षण आदी और लोड को उजनिया जाते हैं उजनी से आज मतर आ जाते हैं मतरा के राजा भगवान कृष्ण हो जाते हैं मतरा के राजा क lyssna हुए तो कंस महाराज की दोपतनी आस्ति और प्राप्ति दोनों को लगा कि ये राजा बन गया हमें दुग देगा पिता के जरासन के पाथ चली गए जरासन ने देखो आज सत्रा बार आक्रमन किया जब सत्रा बार जरासंद महराज ने आक्रमन किया तो मत्रा पे सत्रा बार जब आक्रमन हुआ तो सत्रा ही बार आक्रमन पे भगवाद क्रिष्ट ने जरासंद पे विजे श्री प्राप्त जरा का अर्थ होता है पीडा और संत का अर्थोता सात दिनी वाली जरासन की दो बेटी आस्ति और प्रापती जरा आती कैसे हुए हमारे पास आस करने से केसी आस घर बन गया, घर में गाड़ी हो ना गाड़ी हो जाने के बाद चार मंजिल मकान हो ना चार प्लाट होना आस करते जाएंगे करते जाएंगा जीवन परियंत कमाने में लगे रहेंगे भक्ति करने ही पाएंगे छल चिद्र करते रहेंगे था हमें अनेक प्रकार की पीड़ा जहलनी पड़ेगे आसी और प्राप्ति दो बेटी आहे जरासंद के और कंस की पतनी हैं कंस मरने के बाद पिता के आ जाने के बाद वही जरासंद ने दामाद के राज्जिग को बेटी के देने के लिए 17 बार आक्रमन किया लेकिन जरासंद पर 17 बार भगवान कृष्ट ने आज देखो विजे श बोछी प्रीपराप्तकी 8 बार वही जरासनसे क्हें नहीं ड्टार बार बम वुक्राडले गए न दोभार 97 गाय लेवलम्त क्यूंगं यहां ने वत बर सैन्म सकुल है को सब्सक्रांवे में ओप मिदल मार्ट पर वे सत्रा बर ऍवह से उत्त है यहां ना हमारी अपनी भात्ता में च्या करते हैं कि गुरुजी कोई सांट हो जाता है को मर जाता है। थो हम क्या करते हैं है कै पहले चिए पिंड देते कृत्ने पिंड देते शे ऐसा विदान hai ठोट थो बड़ी लुपत हो गई हिंदु सब्सक्रति बड़ी लुपत हो गई है हम क्या करते दस दिन में भुबन का घाटा कर देते हैं घाटाई बोलते ना दशाकर्म दशाकर्म कर देते ग्यारवा बारवा तेरवा तेरवा करने के बाद अठारवा का कुम देते हैं मतलब कितने दिन याद रखा हमने कितने दिन तो बिल्कुल पिर चकाचक वापिस से कीवे से अठारा दिन तक हमारे उपके हमारी घर में कॉल आ गया तो अपके उन सा काल आये अठारी बार काल लेवन को साथ में काल लेवन को वर्धान है कि मुझे कोई यदू मार नहीं सके आज भगवान को पता लगा जब सत्रा बार जरासना हरा सत्रा बार जरासना भ्रहमन को बुला और का कि ब्रहमन ऐसा पूजन करो ऐसा पूजन करो कि जिस पूजन से में तो भगवान कनिया को पता लगा भगवान कनिया ने देखो आज पहले ही समुन्दर में आज द्वारिका का निर्मान कर दिया और द्वारिका में आज मत्रा वासियों को माता पिता को पहले और कुछ सेना को छोड़ दिया और कुछ सेना को रख लिया मत्रा में बोली है द्व बगवान कनिया और बल्देव भाईया युद्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द् जरासं से युद्ध कून करते हैं, बलदेव हमारे सरीर में जब तक जरार रहेगी, जरा आएगी हमारे सरीर में, जब तक बल रहेगा, वहां तक हम लड़ते रहेगे, और जैसे बलसमाप्त हो जाएगा, तक हमारू पर जरा प्पेवी हो जाएगी। और काल से कौन युद्ध कर रहे है भगवान कृष्ण अजरासन से तो युद्ध कर रहे है भगवान बल्देव और काल लेवन से भगवान कृष्ण युद्ध कर युद्ध करते करते आज समय वेतित होता जा रहा है कुछ सेना भगवान की उसके तो बड़ी स्रेना है स्रेन का धर्म है चत्रियों का धर्म है कि युद्ध में चाइबीर गती को प्राप्त हो जाए लेकिन पीट नहीं दिखाएंगे कनिया का अगे कीचर कनिया ने हाँ चुड़ा और एसे पलट कर भागे एसे पलट कर भागे आगे आगे कनिया पीछे बल्देव भाया रोखने के भागवान ये से भागे उसी भूमी से के परवशन परवत पे चले गए जैसे परवशन परवत पे गए गुपा देखी गुपा में जाकर भगवान कृष्ण चुप जाते यही कालेवन आया परवशन की गुपा में प्रवेश किया गुपा में जाकर चुपे जैसे गुसे तो वहाँ एक बड़ा सा जाड़ी नूमा और जाड़ी नूमा पे दूसाला ओड़े हुए कोई सोया हुआ था इसी कालेवन ने सोचा कि कोई एक छलिया कृष्ण यहां आकर मेरी डर के मारे चुपा बेटा है जाकर उसी दूसाला ओड़े हुए को जो लात की मारी एसी लात की मारी की वही सोया हुए थे मुचकंद महाराज चक्रवर्ती राजा समराज रहिद्यापती महाराज मुचकंद थे और मुचकंद महाराज को लात मार दी और मुचकंद महाराज कब से सो रहे हैं देवासुर संगराम से आस तक सो रहे हैं हरी की क्या करपा हुई मुचकंजी महाराज के आँख खुली कालेवन जलकर राग का डेर हो गया जरासन को पता लगा कि कालेवन जलकर राक का डेर हो गया जरासन ने देखो आज उसे परवशन की परवत पर आज आग लगा दियो और आग भी लगाई तो एसी लगाई कि महीज परवशन परवत में भगवान करेया और बल्ले उभईया परवशन परवत की परवशन परवत स परिवान की छेव। की उन्दे इतना सुन्धर मन भाहू का आयोजन कई एक रचना की। आज सुभे वही भेने सब आई थी हमारे पास। जब यग्य की चर्चा हुई तो उन्होंने कहा कि गुरुजी यग्य में कितने जोड़े बैठ सकते हैं। तो हमने कहा उनको कि 10, 20, 50, 21, 51 जितने बिठाना चाओ इतने बिठा लो। मेरी तरफ से कोई मना नहीं है। सारवजिनी की यग्य और सारवजिनी की यग्य में सब बैठे। लेकिन उस यग्य का एक निर्धारित कोई राशिया आप कर दिजिए और जो पहले आएगा वो पहले ही पाएगा। मैं निर्दाए करनां साब। यह मेरा निर्दाए यह बड़े घर का or चोटे घर का जो पहले आ एगा पहले अपना नाम लिखाएगा वो पहले ही बै यह बात नहीं बनेगी कि आगे हम बैठेंगे ने पीछे यह बैठेगा। ठीक है जो पहले आएगा पहले जिसका रजिष्टर में नाम अंकित होगा इन समेती वाले के पास उनीका ही वो पहले बैठेगा और कल चार बजे तक जिसका नाम अंकित होगा उसी कोई ही पातरता है यग्यमें बैठने की क्योंकि ये सारवजिनी भागवत है 400 घर अपने नालंदा पुरम में है पुरी पंचमडी से सयोग है और सब यदि भगवान करे 400 घर के आवे और यग्यम बैठे बड़ी खुशी की बात है पर इन टाइम पर आकर बोले कि गुरुजी हम भी बैठना है तो व्यवस्ता कैसे ज योगों ने करा है तो सभी से मेरा निवेदने की निर्ण यही रहेगा आपको जो भी करना है जैसे करना है आपकी जो परिवार आपका निर्ण नहीं है आईए कृष्ण कता में भगवान रुक्मनी कृष्ण की विवा क्या दर्शन करते हैं जिसे प्रकार भगवान कृष् हाल तो हल्दी मेंदी करनी रुकमनी का प्रागट्टे करना और ऐसे आप करोगे तो क्या पिसीदी साधी कर देते पर कथा का कई मतलब भी नीरियो साथ करेगा कई मतलब कोई कोई मतलब नी रहेगा ठीक है विवा की तरफ चलते छोड़ते हैं सारी बाते बोलिये रागवें इंद्रसरकार की जेसु हमारी मालवी में कहावा तक जेसु थारो गौनो यसु मरो बजानो ठीक है तो आप जो चाहते हो हम वैसा कर देंगे हम तो तीन घंटे की ड्यूटी य वा कन्यादान करो हो गई कथा ठीक है आनंद लेना आनंद की मादन से दीजिए क्योंकि सावरिया के दरबार में बैटे हैं अरे सावरिया के आगे खड़े हैं कर जोर माई रो भरे रे मारो राजा रण चोर्ड़ दावरी आके आगे पेवेगों करे जो माही रो भरेर मारो राजा रण छो माही रो बरेरो डरो राजा रण छो हरी आप जानते हो आप जानते हो यही भजन क्यों गाया मैंने क्योंकि आप मैंने भी सुबह कहा था एक बात याद है कि आपके घर बरात आ रही है कहा से कहा से आ रही बरात दुवारी खासे कहा पर नालंदा पुरह में और बरात आ रही है तो माहीरा में कपड़े वपड़े कुछ नहीं केवल मन का माहीरा भरना है अपने को धन नहीं चा दन के आवाज सकता नहीं सुबह के रहे तो गुरु जी बहुत ऐसा है चिंता कि किसी से मांगने की जरूत नहीं बहुत चंदा पड़ा है हमारे पास बहुत है आपका तो मेरा यह केना है कि मन से माहिरा भरो नास्ते गाते होए भगवान के ताली सेवा देते होए सावरिया के आगे सावरिया के आगे भरो नाजारन चोड़ अलमा ये लो भरे लो मर राजारन चोड़ घरी घरी बर ती रादे अलमा ये लो भरे लो मर राजारन चोड़ ताहरा भरो छे लाला नानीने पड़नाई चारे बरो से दावरा नानीने पड़ाई ताहरे बरो से दावरा कर्यारे बड़ाई इमाहिरा री बेला माहिरा री बेला तो आजा प्यारे दो माहिरा दी बेला कर्या जा प्यारे दो माहिरो भरे रे मारो राजारन चोड़ माहिरो भरे लो मारो राजारन चोड़ माहिरो ऊत कर्या माहिरो माहिरो दो माहिरो भरे बड़ हाहा भरोसे लाला नानीने परणाई तारे भरोसे जवरा कर्यारे बढ़ाई माहे रारी बेला तो आजा प्यारे दू माहे रारी बेला तो आजा करे चोर माहे रो बरे दो मारो राजा राने चोर माहे रो बरे दो मारा राजा राने चोर सदू संग सात मरें पस न रजाई सदू संग सात मरें पस न रजाई निर जनवन में अब तो राच्छे किर आई महिर अरी बेला तो आजा कर डूर महिर अरी बेला तो आजा कर डूर महिर अरी बरेलो मारो राजा रण जो महिर अरी बरेलो मारो राजा रण जो महिर अरी बरेलो मारो राजा रण जो अरी बरेलो मारो राजा रण जो बोलिय द्वारी खाना तेकी आईए रुकमणी और कृष्ण भगवान की कता में प्रवेश करते कि कि रुकमणी रुकमणी है कोन लक्ष्मी लक्ष्मी कोन लक्ष्मी के तुन रुप बताए शम्शिक्त में कहूंगा लक्ष्मी महालक्ष्मी अलक्ष्मी लक्ष्मी किसे कहा गया वो धन जो किसी काम का नई धरा के धरा रह जाए उसे कहते हैं लक्ष्मी लक्ष्मी के बाद आई अलक्ष्मी वो धन जो पाप के माद्यम अमारे घर में आवे और पाद के पाप के माद्यम से अमारे घर से चला जाए उसे कहते है अलक्ष्मी जो पाप के माध्यम से आया पाप में ही चला गया जो धर्म से आवे और तेली आई लक्ष्मी लक्ष्मी किसे का आगया वो धन कि जो हमारे काम में ही नहीं आये इतने पेसे की माता पिता दादा पर दादा के हाथ के पड़े के पड़े रे जाए ना तो हमने देखे ना हमारे उलादे ने देखे बेंग में पड़े के पड़े रे जाए उस पेसे को कहते है लक्षमी लक्षमी के बाद आए अलक्षमी वो धन जो हमारे घर में आवे पाप के माध्यम में और पाप क विदर्वदेस गड़कुन्दनपूर जिनके राजा है महाबली बीश्मा विदर्वदेश सबसे बड़ा बेटा राजा रानी रानी का नाम नाम क्या आया बिश्मक देखिए आप बड़े चंचल मनके हैं सभी शुरोता बंदू सब चंचल मनके हैं आप कथा सुनने बैटे और यह पता ही नहीं कि लक्ष्मी है क्या लक्ष्मी का बाव जातक नहीं जानोगे यह पता है कि रुख्मनी का किष्ण का विवा हुआ है पर यह पता तो लगना चाहिए कि रुख्मनी का अर्थ क्या है क्यों रखा गया बगवान क्रिश्ण के बढ़ गए भगवान हरण कर गए पता होना चाहिए अगर कथा कुछ तो लेकर जाइए विधर्वदेश के राजा पिशमक भिशमक G. महराज की पतनी का नाम सुधमती सुधमती की माता के गर्म से पाच पाच बैटे रुकम रुकम बाहू रुकम केश, रुकम माली रुकम य रुकमएया सबसे बलसाली सबसे बड़ा पाच-बाच में आपन सबसाली सबसे बड़ा की बीस्म कद अब सब्सक्कारथ सत्यार्थ संबते दौत मत isn't जुमाइस भारत में थे जिन्योंने बचन देदिया तो ख्वान प沒 कि और दुसरे बिश में यह हुए जिनके घर माता लक्षमी का जन्म हुआ बिश्मक जी महाराज की पतनी का नामे सुद्ध मती सुद्ध मती का आर्थ है तो अच्छी मती जिसकी मती अच्छी होती उसके घर में रुकमनी आती है रुक का आर्थ होता है आना मनी का आर्थ होता ही तो दुकमनी किसके घर में आई जिसकी मती सुद्ध होगी जिसके विचार सुद्ध होगे उनके घर में सुद्ध लक्ष भी सुद्ध पेसा आएगा सुद्ध धन घर में आएगा और जिसके घर में सुद्ध धन आएगा उसके घर में कभी कली काल और पाप कभी प्रवेश न सुद्मती जाती समुंद्र टर तपस्या करती समुंद्र में कमल खिला कमल से लक्षमी के रोप में रुक्मनी माता का जन्म हुआ बोलिये रुक्मनी माता की रुक्मनी को लेकर घर में आये पाच-पाच बलसाली पुत्र पाचो पुत्रों का विवा कर दिया रुक्मनी को में दस महीन हमरें इसरति हो गए डॉर सि 197 को टए आज दो और से कर्यान्त के पाए नारद के पास आई नारद जी के आनारज जी के पास अभेडर कर खिने कताका श्रवन कर रहे है हरई कि हरी कि क्या क्रपा होती है आज कि देवरिष् सिंअर अपाल-पहर पल क्भी कुंधनप कवी कुनでは कि धुटन टीन वर्स की औरी कि देवरिशी नारत देखो कथा रुखमनी को नित्य सुनाते बाल लिला का जर्षन कराया अनिक लिल्ड़ा का दर्षन करवाया रुखमनी के मंतरधय में भगवान became शब laughter ओकि आए से बेठी एसी बेटी के अनन्दीत हो गए हरी कि क्रपा हूए कंडिया जब 9 विथाथ की आई सभड को ही आज भी दरव와 देश के राजा भिष्मगी जी महाराज के मन्थे विचार आया कि undenya का अभी बाकर देना चाहिए देवरिशी नारद आ गए देवरिशी नारद से बिश्मक जी ने पूचा कि बिश्मक जी कहे रहे देवरिशी नारद दुनिया का सेष्ट कोन है दुनिया में सेष्ट वर मेरी बेटी के योग्य कोन है और देवरिशी नारद से अगर पूचा ज़र देवरिशी नार और विश्मक जी महाराज के मनी मन विचार हो गया कि मैं मेरी बेटी का विवा द्वारी का के राजा भगवान कृष्ण के संग करूँगा आज देखो हरी की क्या करपा हुई रुखमनी माता आज नो वर्सकी विवा का समईजम नस्दीक आने लगा यही बात देखो आज माता पिता ने साम को पाचो ही भाईयों को भुलाया अब जब भाई बड़े हो जावे घर में बेटे करते धरते हो जावे तो माबाप की चलती है? नहीं चलती है आज माता पिता से पूछा तक नहीं और जो बिश्मक जी महाराज का बड़ा बेटा है रुकमया, रुकमया का एक मित्र है मित्र का नाम है शिशुपाल वो चंदेरी के राज करता है जिसमें सो सो हाती का बल है, बड़ा बलसाली है हरी कि क्या क्रपा होई वही बिश्मक जी के बेटे ने विचार किया कि मेरी मित्र भी है अच्छा बलवान भी अच्छा राज भी है तो मेरे बेहन का विवाँ मही करूंगा बिना भाईों से सला की माता पिता से सला तक नहीं की और वही वितर्वदेश के राजागा के पुत्र रुकमया ने अपनी बेहन का तिलक और लगन पत्री क बनवाकर बिना सला से लगन पत्री का उठीलक आज चंदेरी के राज कुमार शिशुपाल के भेज दिया जब चंदेरी के राज कुमार के यहां पंडिची शिशुपाल की लगन पत्री का लेकर गए तो शिशुपाल की भावीमा को पता लगा कि लगन पत्री का आई ये भावी में बड़ी प्रसंदा हुई लेकिन जैसे पता लगा के गर चंदेरी के राज कुमार शिशुपाल के लिए लगन पत्री का कुन्डनपुर के राजा बिश्मक जी की बैटी रुखमनी के लिए रुक्मणी की आई ये शिशुपाल वही बात सुनकर वही बात सुनकर वही भाबज कहने लगी भाबी कहने लगी कि ये विवा करना ठीक नहीं है रुक्मणी तो कृष्ण की प्रित्मा है और उससे विवा करना आपके बश्मन है भाबी ने एक बार रोका लेकिन भाबी को उ नहीं है तो वही देवर और उसकी सास क्या उठाके जवाब देगी कि आप तो चाहती ही नहीं हो कि हमारे बेटे के अच्छे घर में विभा हो हरी कि क्या क्रपा होती है आज देखो भाबी को उलाना दिया भाबी को उलाना दिया और भाबी को उलाना देते हो कहने लगे कि आप तो चाहती नहीं हो भाबी ने कहा कि तुम चाहते हो तुम करो मुझे क्या करना लगन पत्री का तो शिवका शिशुपाल ने कर ली आज शिशुपाल देखो आज अपने विभा की तैयारी करने लगा पत्र भेजा उसमें लिखाए रुकमईया ने कि मेरी एक लोती भायने बरात ऐसी आनी चाहिए ऐसी आनी चाहिए कि दुनिया मेरी यहां की बरात मेरी भेन की बरात देखते रहे हित्यास में उसका नाम अंकित हो जाए दो ही बरात अलबे ली गई है साब दोबरात अलेवेली गई है बड़ी मतवाली अलेवेली बरात गई है शिशुपाल को कह दिया शिशुपाल को निवेधन कर दिया कि बड़ी विशेश तरीके से बलातानी चाहिए राजा महाराजा हाती घोरे रत सारती सभी से शिशुपाल देखो अपने विवागी तयारी मे और कुंदनपुर्ज बरात जावें आज देखो विवा की तैयारी कर रहे हैं शिचुपाल धूला बन रहा है बड़े बड़े चक्रवर्ती समराथ राजा महराजा सभी देखो इसकी बरात में आ रहें इधर क्या हुआ इधर रुकमणी को संध्या को पिता जी ने बुलाया पिता जी कहीने लगे रुकमया रुकमाली रुकमकेश रुकमबाहु बेटा बेटी बड़ी हो गई ये नोव तो बुड़ापा आ गया है आपको तो आप जाकर आख खुली कि बेटी बड़ी हो गई है और आज कह रहे हो और मैंने तो पहले मेरी बेटी का विवा ते कर दिया लगनपत्री का उटिलग भी भेज दिया विश्मक जी कहने लगे कि बेटा कहा बेज दिया और सला करना भी नहीं पूछा है कि मैंने सब कर लिया जो घड़ चंदेरी के राज कुमार शिशुपाल है उनके साथ में विवा कर दिया पिता जी कहने लगे कि बेटा सला तो करनी चाहिए थी घर में किसे सला करूं किसे सला नहीं होती मेरे से भाईयों ने विरोध किया लेकिन जब भाई और शिच्छत के साथ हो अंन्य चार भाई भी चाहते कि मेरा विवा मेरी बहन का विवा द्वारि मेरे मित्र शिशुपाल के संग आज यही बात कानों कान फेल जाती है रुकमनी को पता लगती है कि मैं विवा की तैयारी हो रही है और मेरा विवा निर्दारित कर दिया और मेरा विवा गर्चंदरी के राजकमार शुचुपाल से किया रुकमनी को जैसे पता लगा रुकमनी रोती हुए भावी मा के पास ग जाओंगी अपने आपको जेर पाकर घरी के चरणों में सबर्पित हो जाओंगी या पीर चिशुपाल से में कभी भिवान नहीं करूंगी जब से मुझे सुद्ध आई है जब से नारजी के मुकमंडर से कृष्टन का चिंतन की आए तब से मैंने अपने मंत्र रधाई में साम जिसको पती माने उसी से विवा होनी चाहिए हरी की क्या क्रपा होती है मेरे गोविंद की क्या क्रपा होती है आज वही रुकमनी को भावी कहने लगती है कि रुकमनी तेरे भाईया नहीं मानने वाले है दाई तेरे भाईया को अन्य तेरे चार भाई मना सकते ना तुमारे पिता अब तो जगदीशवर जाने और तेरा विवा जाने और बेटी आत्मत्या करना तो उसका कोई शुलोशन नहीं है आत्मत्या करना तो कोई निधान नहीं है आज बेटी देखो वही आँखों में आसु ले लेती रुखमनी कहने लगती कि भावी मा मैं मित्यू को रुखमनी आप जानो और भगवान जाने भगवान के पत्र रिख दो वो तो सबका दुख दूर करता है तुम्हारा भी दुख दूर करेगा रुखमनी देखो आज भाव से भावी से आज्या लेकर देखो एक पत्र तयार करती है भगवान कृष्ण के लिए रुकमनी पाहाते लेखे रोकडवानी एमचे अब तम वेगाओ गालो महारा द्वार कानानात अब तम विगावो मारा द्वार का राना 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 मारा द्व कुछा खाल दो ब्रॉट जान जाओना लुट जान जान बाल बॉट बॉटल बुडो बामन लायो पाती बाच्चे बुडो बामन आयो रे पोती बाच्चे सवरा पाती बाच्चे बेना बरी आया सवरा पाती बाच्चे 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 बेना बरी आया जहो चड़े चड़े जो तारे बाच्चे बेगा हो पदारो मारा तारी कारा रात जब तार बेगा हो पदारो मारा तोरी कारा राती मारा मज़े बोरार मारा तीरी दारा हार रुगमणी पार तीलीगे वो कड़िवानी दे चड़ चड़ आयो चड़े निलो राज आधिको नामा से शोपाल रुगमणी पाते लेकर वो कडवम्धी कारा तीलीगे वो कड़िवानी दे रुखमणी दे को साथ शलोक लिग देती एक फुड़े ब्रहंमन को पाती दे देती ब्रहंमन देता पाती लेकर जाते सुबह से निकले शाम पढ़ जाती ये देखो नगर के भार पोचे रुकमनी भगवान से प्रातना करते कि आप जानो और ये पाती जाने भगवान एसी माया रस्तेग सोते हुए उसी ब्रहमन को आज कुंदनपुर के वन से दुआरिका के वन में लिया आते ब्रह सब्वन और वन के सामें दुआरिका बश्य ब्रहमन देखो आगे दुआरिका क्योर बढ़ जाते इदर शिशुपाल देखो दूला बनता है दूला बनकर देखो आज शिशुपाल की दूला बनाये जाता है आसपास के राजा महरा राजा बड़ी बड़ी सेना लेकर शिशुपाल के बरात ही कोई है शिशुपाल के बरात जाना है नहीं जाना है हाथ नीचे करो शिशुपाल के बरात नहीं जाएंगे हम तो सामसंदर के बरात जाएंगे तो शिशुपाल के बरात निकली घर से भाबी ने अजार बार समझाया पर भावी ने जब समझाया शुशुपाल एक नहीं माना अच्छा हमारे संस्प्रती में विवा के ने एक रस्म होती है कर्म होते हम काजल लगाते क्यों लगाते कि गुरुजी नजर ना लगे है ना नई साब अपने क्या रुपाड़ा है वहाँ नजर लागी जाएगा अच्छा कौन-कौन रुपाड़ा है कौन-कौन सुन्दर है कोई है क्या क्या बात है काजल क्यों लगाए जाती भावी और देवर के अच्छी पढ़ती था भावी और वो ननंद्न मूह की अच्छी पढ़ती है बाबी का जल लगाते हैं कि अपनी आखे करलो जब बरात लेकर जा रहे हो उसके जिसर बेहाने जा रहे हो उससी कन्या को काम के दस्ट्टी से देखना आसपां कि सक्षी ओको काम की मिल जाते हैं किया कर पाएंहिं रास्ता कार दिया सरपने रास्ता कार दिया जब दलती तो समय क्या गाती महिला यह कईते हैं अपनी मईया को अपनी माहिया पर कर गाली दस्ट्टी डाल रहा है काम की आप क्या होते हैंं नहीं हम मालवी के मालवी की बात करेंगे झाक . уже right और भुगिन भूल ऐसे बांचातने लार खड़ी दपी, बना गार भड़ी दपके। अब रुकमनी। पया कोई ओकाद है। लाई तपकाराई किसे लिए। रुखमनी मुझे मिल जाए। रुखमनी मुझे मिल जाए। रुखमनी। आज ़ुखमनी को देखर यही लाल टपका रायत को मनिनारत कृशन निभावा मनिनारत कृशन निभामा वतो कृशन निभामा रुखमनी नार तो कृषिन निभावा तो कृषिन निभावा वड़ो गणो आवी ही बना सपन लाले गड़ी टपने रहें अधर बरात चल शिश्वपाल वाले आप कनया की बरात रहे रहे ना जो माता के साथ दिना चाहते देखे यह यह गाली है उसको अगर हमारी बेटी को हमारी माँ को गलत देखता तो उसके लिए तो इसलिए सभी कहेंगे क्या दोने तानी या तानी तेमा देते या पहरीपा दोना आवे बना चा थनिला लगनी तबडी बना ताधान ये पुले से नो आवे बना तो ये लाल तरी लाव तो लाल तपकाओ न करो नी ये साब लाल तपकाओ पर लाल काट अपकाणी उप ध्यान रख जो लोग फिर बाद में गाली पके आज तक उस सिशुपाल को लोग गाली मार रहे ना उसकी बराद आगे बढ़ती है इधर भगवान कनेया के पास वही ब्रह्मन जाते ब्रह्मन पत्र देते ब्रह्मन की सेवा करते भगवान कनेया एक पल भी वेवधान नहीं करते ब्रह्मन को लेकर देखो अध्वारी कहा से कुंदनपुर के और बढ़ जाते इधर कुंदनपुर में देखो माता रुकमनी को आज हल्दी मेंदी की जा रही है हल्दी मेंदी लगाए जा रही है तेल चड़ाया जा रहा है माता रुकमनी से काया कि रुकमनी जल दिया तुम्हे तेल चड़ाया जाए भावियों ने समझाये कि द्वारिखा नात के अब हमन गए कुछ तो अच्छा होगा बेटी जो हो रहा है होने दे वो द्वारिखा नात सब ठीक करेगा आज माता रुकमनी को देखो आज सारी मही द्वारिखा मही कुंदनपुर में देखो हल्दी लगाई जाती है मेहंदी फिनी त्यादी का कर्म के आजा आओ मेरी सखिया मुझे मेहनी लगादो मुझे शाम सुंदर की दुलहने बना दो मुझे शाम सुंदर के दुलहन बना दो मुझे शाम सुंदर के दुलहन बना दो मुझे जंग में मेरी बाते ज़ुआ ज़ुआ है ज़त गुरु ने मेरी की निरे सगाई उनको बूला के हती लेवा तो करा दो मुझे शाम सुन्दर के दुलहन बना दो कि आप में से आप में से कोई सखी नी बनेंगी क्या माता रुक्मणी जी कि आजाएं एक दो माता हैं केवल दो देखिए सब खड़े नहीं होंगे आनन नहीं आएगा केवल दो दो माता हैं दो खड़े जो पास में रुक्मणी को हल्दी मेंदी कर दीजिए ठीक है बाकी आनन बाकी जिसको भगवान की कता में भगवान के विवा में नत्य करना आप अपने इस्तान पर खड़े ओके करिए बाकी डिश्टप नहीं होंगे कि बरात का स्वागत मुझे शाम संदर के दुलहन बना दू एसी ओड़ु छूड़ी जो कब हो ना जोटे एसी ओड़ छूड़ी जो कब हो ना जोटे अटल तुवागण की बिंदिया लगा दो मुझे शाम संदर के दुलहन बना दो मुझे सावसरर की दुल हटे बनाचो देखिए ये भाई लोग कैंकी बहन का विवाएं की नहीं है है ना बहन का विवाएं की बेटी का विवाएं की मा का और ऐसे बेठेंगे तो कैसे कान चलेगा यहूँ ओ भगती का जुर्मा आँखों में लगाओंगे दुनिया से नादा तोड़ गुनगे हो जाओंगे सत्कुर बूला के मेरे फेरे तो करा दो मुझे शाम सुन्तर की दुलहन बना दो देखिएगा आज माता रुखमनी को हल्दी लगाई मेंदी लगाई तेल चड़ाएगा चुनरोडाई आज माता रुखमनी को कहा सुदमती माता के के रुखमनी जाओर हमारी कुन देवी माता अंबिका का पूजन करकिया माता अंबिका का पूजन करने के लिए रुखमनी देखो पूजा की थाल सजाती है इधर पुजा की थाल सज रहिए उधर दुवारी का नात दुवारी का से कुंधनपूर आ गए प्रामण को उतारा इसारे सारे में रुखमणी को सुचना जे दी और रुखमणी माता वड़ी प्रसंदर रहे इसे माता अंबिका का पूजन करने के लिए जा रहिए माता सुद्मती को दो बार प्रणाम किया एक बार तो किसलिए एक बार किसलिए कि पूजा में हम बेटते हैं पूजा में हम बेटते हैं तो बड़ों का अश्रवाद लेते और दुसरी बार क्यों पाओ पड़े कि जा रहे तो बापिस लोट कर में नहीं आउंगी तेरा दर तो हकीकत में दुखियों का सहारा है तेरा दर तो हकीकत में दुखियों का सहारा है तेरा दर तो हकीकत में दुखियों का सहारा है तेरा दर तो हकीकत में दुखियों का सहारा है तेरा दर तो हकीकत में दुखियों का सहारा है वो बिगिडी हुई तक दीने मापल में बना दीने मापल में बना दीने तु बिगिडी हुई तक दीने मापल में बना दीने बिगडी हुई तक दीने मापल में बना दीने तईया तेरे टुकडों पर हमें सब का सहारा है हमें सब का सहारा है सबसे बड़ा साधिने और दीने तो क्या हमारा काज होनी सवा रेगी अगर हाथ उठाकर उसी देवी को अगर के दोगे बिगडी हुई तकदीरे खया पल में बनाती है बिगडी हुई चकदीरे महपल में बनाती है बैया देरे डुकडों पर हमें तब का गुजारा है प्रिखमनी तकदीर बहितनी माता में जैसे-वहे रद लेकर भगवान औंगे वही लट लेकर भगवान अगहे भगवान जैसे पास आया पंचमुकी संक बजाया पंचमुकी जैसे संक बजा तरे सभी सेदीक सेनाफबती सभी आज देखो निंध्रामे चले गए भगवान अश्टबुजा जगदंबी असरोप रुखमणी से प्रकास निकला उसे प्रकास परसुंदर को देखा हो सामसुंदर के रता बैट पे बैठे करते को सामसुंदर से कहता है मेनु सांवरा सलोना पसंद आ गया हूँ पसंद आ गया रे मेरे मन को भागया मेनु सांवरा सलोना पसंद आ गया जेहो जेहो घरिपा जेहो मुर्मगट के मुर्ले वार हो मुर्मगट के मुर्ले वार हो तिर्ची तिर्ची चित्वन आ गया तिर्ची तिर्ची चित्वन आ गया प्रज का वाद मेरे मन को भागया मेनु सांवरा सलोना पसंद आ गया तिर्ची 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 चित्वन आ गया कि अधार कि जैसे भगवान जैसे भगवान को देखा आज भगवान आनंदित हो गए बड़े प्रसंदी आज रुखमणी का हाथ पकड़ा रत में पिटाया भगवान एसा हरण करके लिए रुखमणी हरण भगवाने का रुखमईया आया पीछे पीछे आज रुखमईया को भगवान ने एसा कीचा के बिनान आई से दाड़ी मुझ बनवा दी बोलिए आज द्वारीका की तुरब पढ़ते हैं सामने से बल्देव भईया आए गए शिशुपाल की सेना को बल्देव भगवान के दुवारा आज दूल चता दी गई भगवान हरी की क्या करपा होती है आज देखो पुना द्वारीका में बिश्मक जी महराज को बुलाया गया बरात आ रहे है आए रुखमणी और स्थीक्रिष्ण की बरात में हम भी जूमते नास्ते हुए दुवारीका में रुखमणी और कुष्ण का विवा हुआ आता सो आज हम नारंदा पुरंपे विवा करते हैं बगवान को सिंगा ओ तेरा किस ने किया श्रिंगार सामरा दूल तेरा किस ने किया श्रिंगार सामरे तेरा किस ने किया श्रिंगार सामरे सिंकार सामरे श्रिंगारändern पाके यारी लालकी बागों से कलिया चिन चुर कर दुन्दर हार बनाया अरे नहीं सलामत हाती सदा वो जिसने तुमें सजाया सजाता रहूं में घरवार सावरे सजाता रहूं में घरवार सावरे तेरा किसने किया सिकार दावरे तेरा किसने किया सिकार दावरे बोल कनया बोल तुझे में कोन सबजन तुनाओं अरे इसा कोई राज गता दे तुनाचे में गाओं खोना चाता रहूं में घरवार सावरे तेरा किसने किया सिकार दावरे देखियेगा मैं निवेधन करना चाहता हूं बराती से सभी से कि अपनी जगे पर भेढ़ जाओ जो नित्ते करें वहीं खड़े रहें देखिए आपकी अपनी कताए आपका अपना आयोजन है आपका अपना आयोजन ये सबसे मेरा दिवेदन है कि उस्तो हम मना रहें अगर सब खड़े रहेंगे तो केसे होगा कि दूटें पीछे हो जाए किश्च्ण और भगवान रुखमणी को खड़ा करें किश्च सबीट जाईएं सब्सें निवेदन है वियास मंद्ज से और वियास मंचली की और से कि सभीबेट जाईएं क्यों कि समय अधीं हो गया है भैया और वर्माला कर क्रिछन क्रिछ सब्सक्राइब सबस्क्राइए और प। पीछे हो जाओ सभी लोग पीछे हो जाएं भगवान कुछने के पास जो भी खड़े एक एमरे वाले बराती निवेदने आप बेड़ जाओ नीचे हमारी यजमान वंदु से भी निवेदने वो भी आजाएं यजमान आज के जो भी जजमान है जिनको भी कन्यादान करना यमना गोदावरी चनर्मदां कावेडी सरयू महेंद्र दन्याद चर्मने वति चवेडिकाद चेप्रा वेत्रवती महासुर नदी क्या था गया गंड की पूर्णा पूर्ण जरे समुद्र जहिता कोरिया आक्सदा नुमंगलम सुभंबमतु शुवलगन सुप्रसन्ना प्रसन्ना प्रसन्ना रुख्मनी माता से निवेवने की क्रिष्ण के गले में वर्माला पेनावे मंगलम मर्लं सुथितंतदेवतारा अवलम चंद्रवलमत देवा वित्यावलम देवा वित्यावलम देवा प्रसन्ना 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 प्रसन्न लगता है जेसे तारे संसार की शादी है आज मेरे शाम की शादी है आज मेरे शाम की शादी है जे हो राचते हुए बनी के कूप जोडी विष्ण दुख मन की जोडी कुशी से जूमे ये मनी फिलां सजनी को जाजन है किसे बादों में कली से मेरे दिलदार की शादी है आज मेरे शाम की शादी है आज मेरे शाम की शादी है तुरुख मन यू मुस्काएं तुझे का ना मिल जाएं तिरी थी बुरी तमलना पूरी वो ही तमलना किसी के दपनों के दोला से गार की शादी है आज मेरे शाम की शादी है आज मेरे शाम की शादी है आज मेरे शाम की शादी है आज मेरे शादी है हुआ लो! वो बन्यारी हुई झाल जयाए झाल नह लेला... नह लेला... लेला... तो लेला... पऩ्ी जह पिंदे जूला से उला सिजितान गी, जिहीं जे लिधान, कि लिधार भी मतीर में पत कर दो जाई जोंगे लिधान, को जाई जा योंगे जा नहीं जाई, जाई, जाई देखो पुर्दी भाजी, ओके शाम के दिवानी लादी लादी अबीदेश इति मेरे लाम रिखे पुर्दी भाजी, देखो पुर्दी भाजी अबीदेश इति मेरे लादी, ओके शाम के दिवानी लादी जिरो तोगो जो की दोड़ा जोता सबसे जिरो ने होट पर सबका नहीं लोगा तुरे बेजा होट पर साथ नहीं लोगा तुरे बैजा वे शोपों रहो नारे वास भी अजाद ये शोपों की नारे में तो नात जाद वे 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 शोपों की नारे में तो नात जाद पकड़ी राजाजी के मिलाजे को सर्भ मशादे, देखो दूमरी राजे, उते शाम के देवादी राजी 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 पकड़ी राजी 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 राज इडर्बे बेडिर्दी अजाओार। बाकि बिहारी के जिया रती गाँ बाकि बिहारी के जिया रती गाँ आज ती गाँ सारे तुम को रिला बाकि बिहारी के जिया रती गाँ बाकि बिहारी के जिया रती गाँ बाकि बाकि अडिया डिऊ में kicking हुआ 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 है हुआ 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 है हुआ हुआ है हुआ है यहितने ओष एक निये चंतों कारी जिस से निये दारी बुदिया जारी जो इस निये आनी आनी जारी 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 लोगी जारी जारी ना वहितने नोपे तो जीशे ना एक एक राय। क्षी, घरी बास में प्यारे तु में आरे मों हो, और यह रिखा से कर यहरे तु में आरे तु में आरे तु मों हो. बे देओं दीन हो ठीजाओ, बेरी बातकिशने, च शीषे नहां आप जाहो हूं है, हम्रेद से अयाद मैंजाओ, आपके भी आपके शाहिं नहीं है, जर्दा गिलाता छीजाओ बार भी मिरो बर उनल्ला बाकथ शार शार मुझाद चैले में के ईतनी कयो खिर्ञ करिया सुरक भी करिक वोगी through करा में लिए चैले में data कम के दोन्य का निसले के तर है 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 नज कर दो कि लागी करे दो करसे लागी जौबने कंचियो जुदैरा हुआर रायाा! जूआएगरा हुआरा हां जूआएपरा है